तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज का ये वीडियो धमाकेदार और मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का पाँच नंबर वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। जी हाँ, इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को दो और तीन नंबर वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा चुकी हूँ। अगर आप लोग वीडियो नहीं देखें तो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जितना भी मैं क्वेश्चन कराती हूँ उसी क्वेश्चन में से आप लोग के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है और कहीं से भी नहीं। तो जितना भी क्वेश्चन करा रही हूँ, चाहे ऑब्जेक्टिव हो सब्जेक्टिव हो, हर क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए। दो और तीन नंबर वाला सब्जेक्टिव नहीं देखे तो ज़रूर देखिएगा। ये सारा वीडियो, सारा क्वेश्चन आप लोग के लिए अमृत के समान है। और आज के इस वीडियो में जो हम लोग पाँच नंबर वाला क्वेश्चन करने जा रहे हैं ना, ये मतलब अगर आप लोग कुछ भी नहीं पढ़े हैं उर्दू में, या फिर अगर आप लोग पढ़ाई किए भी हैं, तो सभी लोगों के लिए मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, सभी लोगों के लिए ये एक वीडियो अमृत के समान है, अमृत। जी हाँ, ये एक वीडियो से आप लोग का पाँच नंबर वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन क्लियर हो जाने वाला है। जो भी क्वेश्चन आप लोग के बोर्ड एग्जाम में पूछेगा इसी क्वेश्चन में से पूछेगा। इसीलिए मैं आप लोग को बोल रही हूँ, जितना भी क्वेश्चन मैं आप लोग को इस वीडियो में कराने वाली हूँ, हर एक क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए। एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है। हो सके तो जिस दिन आप लोग का उर्दू का एग्जाम है ना, उसके एक दिन पहले रात को आप लोग ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी लोगों से, जितने भी लोग हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी लोग कम से कम इस वीडियो को पाँच लोगों के पास शेयर ज़रूर करें। पाँच लोगों से ज़्यादा लोगों के पास अगर आप लोग शेयर कर देते हैं तो मेरे लिए और भी ज़्यादा खुशी की बात है, लेकिन कम से कम पाँच लोगों के पास ज़रूर शेयर करें। और जिनके पास आप लोग शेयर कर रहे हैं उनको भी बोलिए कि आप लोग भी पाँच लोगों के पास शेयर करें। और वीडियो को लाइक भी करना है, वीडियो को लाइक करके, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सारा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक बार फिर से याद दिला दे रही हूँ, तो हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, समझकर याद करते चलना है। So without any delay let's go to start.
हाँ, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहला सवाल है कि ज़बीदा कौन थी, उसकी शादी के दिन कौन सा हादसा रूनुमा हुआ। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ज़बीदा कौन थी और जब उसकी शादी हो रही थी, शादी के दिन कौन सा हादसा रूनुमा हुआ, कौन सा हादसा हुआ, कौन सी घटना हुई। ये फ़रार नाम के चैप्टर से क्वेश्चन उठाया गया है। तो चलिए जवाब देख लेते हैं। जवाब तो ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है ना। तो देखिए, ज़बीदा एक दोशेज़ा थी, उसने मैट्रिक पास कर लिया था। महमूद उससे शादी करने पर आमादा हो गया था। हालांकि वह औरत के वजूद से खौफजदा रहता था। चुनांचा वह ससुराल पहुँचता तो अचानक अनजाना सा खौफ उस पर तारी हो गया। उसकी हालत बदलने लगी, उसका सारा जिस्म कांप रहा था और ज़ुबान एकदम से बंद हो गई। आगे क्या हुआ, आगे क्या हुआ बताती हूँ। शादी के घर में एक हंगामा बरपा हो गया। महमूद के दोस्त, ज़बीदा के वालिदीन और सारे लोग कोशिश करके थक गए, मगर महमूद की हालत में फ़र्क नहीं आया। यह बीमारी नहीं थी, यह तो सिर्फ औरत से मिलने या शादीशुदा ज़िंदगी गुजारने के लिए अपने आप को आमादा नहीं कर पा रहा था, बल्कि फ़रार का रास्ता अपना चुका था। आप लोग कहानी जानते हैं, फ़रार नाम का ये जो कहानी है, अफसाना, मैं आप लोग को ऑलरेडी बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा चुकी हूँ और आप लोग जानते होंगे इस फ़रार नाम के अफसाने में, इस कहानी में जो मरकज़ी किरदार है वो महमूद है। महमूद एक ऐसा लड़का रहता है ना जो कि बचपन में ही अपने माँ को डांटते फटकारते हुए देखता है, कैसे वो अपने हस्बैंड को, अपने शौहर को डांटती है, उन पर चिल्लाती है। तो बचपन से ही महमूद के जहन में ये बात बैठ गई रहती है ना कि औरतें बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक होती है, झगड़ालू टाइप की। और बचपन से ही महमूद औरतों से बहुत ज़्यादा डरता है और इसी तरह उसका मतलब उसकी मम्मी पापा तो मतलब वालिदैन की मौत हो जाती है, लेकिन जब ये बढ़ता है तो इसके अंदर ये खौफ रहता है कि औरतें बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती है। आगे जा आगे जाकर ये बहुत मतलब आप बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा सक्सेस होता है, तरक्की करता है। लेकिन अब इसके मतलब शादी करने का भी उम्र हो गया रहता है, तो शादी करने के लिए कई सारे रिश्ते आते हैं, तो उसी में से एक रिश्ता को चुन लेता है। ज़बीदा नाम की लड़की से शादी करने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन फिर भी ये औरत के वजूद से खौफज़दा रहता है, मतलब ये औरतों से डरता है। औरत को देखते के साथ ही इसके अंदर डर पैदा हो जाता था, शरीर इसका थर थर कांपने लगता था। तो इस तरह इसकी हालत थी। और जब ज़बीदा से शादी करने के लिए ये अपने ससुराल पहुंचता है, यानी कि ज़बीदा के घर पहुंचता है, तो अचानक ढेर सारी औरतों को एक साथ देखता है ना, तब तो इसकी हालत बदलने लगती है। इसका सारा जिस्म जो है ना कांप मतलब कांपने लगता है, एकदम से उसकी ज़ुबान बंद हो जाती है। घर के सभी लोग जो है ना इकट्ठा हो जाते हैं, ज़बीदा के वालिदैन माता पिता आकर जो है ना बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं इसको उठा सकें कुछ, मतलब उसका ज़ुबान ऐसे बंद हो जाता है ना जैसे कि ऐसा लग रहा हो कि उसने कभी बोलना सीखा ही नहीं है, ठीक है। और इस तरह उसकी हालत हो जाती है, बेचारा अब क्या करे। सभी लोग सोचने लगे कि क्या हो गया शादी के दिन, क्या हो गया, ठीक है। लेकिन बेचारा वो जो महमूद है वो शादीशुदा ज़िंदगी गुजारने के लिए अपने आप को तैयार नहीं कर पा रहा था, बल्कि वो एक फ़रार का रास्ता अपना चुका था, ठीक है। अब वो फ़रार मतलब अपने आप औरतों से वो अपने आप को दूर रखना चाहता था कि मैं किसी तरह औरतों से दूर रहूं, ना देखूंगा और ना ही मेरे अंदर इस तरह खौफज़दा ख्यालात आएंगे। तो ये सारी बात थी, कहानी मैं आप लोगों को पूरा पढ़ा चुकी हूँ और इसी तरह आप लोगों को अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता है तो इसी तरह आप लोगों को लिखना है, ठीक है। लंबा चौड़ा पाँच नंबर वाला है तो थोड़ा लंबा लिखेंगे। अब बहुत ज़्यादा लंबा नहीं लिखना है क्योंकि टाइम का भी तो ख्याल रखना है ना, टाइम और लेंथ दोनों का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ना ज़्यादा छोटा लिखें ना ज़्यादा लंबा, एकदम मीडियम में लिखें कि फुल मार्क्स आप लोगों को मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि थक गया हूँ मैं आराम करते करते, या बातें किसने किससे कही और क्यों, बताना है। जवाब देख लेते हैं।
आ, यह अल्फाज है बरकत अली सिद्दीकी के, जो आशियाना के एक अहम किरदार हैं। आशियाना नाम का जो कहानी है, अफसाना, इसका मरकज़ी किरदार आप बोल सकते हैं वो है बरकत अली। ठीक है, बरकत अली का ही अल्फाज है। उनका कहना है कि थक गया हूँ मैं आराम करते करते। वह अपनी बीवी से मुखातिब हैं। बरकत अली रिटायरमेंट के बाद अपने बेटे और बहू के साथ रहने आए हैं। बहू बेटे बड़े फरमाबरदार हैं, उनकी हर ख्वाहिश का एहतराम करते हैं। बस सिर्फ यह नहीं चाहते कि बूढ़े माँ बाप उनके अमूर खानादारी में किसी किस्म की दखल अंदाज़ी करें। बरकत अली को हर चीज़ मयस्सर थी, मगर यूं हाथ पर हाथ धरे बैठे रहना, वक्त पर खाना खाना और आराम से लेटे रहना, किताबें पढ़ते रहना उन्हें पसंद नहीं। इसलिए वह अपनी बीवी के साथ अपने शहर और अपने बोसीदा मकान पोसीदा हाँ अपने पोसीदा मकान में नमक रोटी खाकर ज़िंदा रहने के लिए लौट जाते हैं। हाँ, आप लोग कहानी पता होगा, आशियाना नाम का ये कहानी मैं आप लोगों को ये भी कहानी पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े तो ज़रूर पढ़िए, इस चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, class tenth Urdu new session 2022-23 के नाम से प्लेलिस्ट सेव है। You can watch one by one, मतलब आप हर एक वीडियो को वन बाई वन करके देख सकते हैं। तो इस तरह आप लोगों को अंदाज़ा मिल जाएगा कि किस तरह लिखना है और पूरी कहानी क्या है। तो इस आशियाना नाम के कहानी में बरकत अली रहते हैं, जो कि रिटायरमेंट हो जाता है इनका। मैं आप लोगों को ज़ुबान से ही समझा दे रही हूँ, ज़्यादा ना लंबा खींचते हुए एकदम शॉर्टकट में बता दे रही हूँ कि बरकत अली जो है ना वो रिटायरमेंट के बाद अपने बहू बेटे के घर जाते हैं, अपनी वाइफ को लेकर। सोचते हैं कि अब चले जाता हूँ अपने बहू बेटे के घर, वहीं पर रहूँगा, अकेले तो यहाँ पर रही रहा नहीं जाता है, तो वहीं पर चले जाते हैं। वहाँ पर अब जब अपने बहू बेटे के घर जाते हैं तो बहू बेटे बहुत ज़्यादा फरमाबरदार रहते हैं, उनकी हर ख्वाहिश को पूरा करते हैं, अपने माँ बाप जो है ना बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। लेकिन हाँ, जैसे ही बरकत अली या फिर उनकी वाइफ उनके कामों में दखल अंदाज़ करती, जैसे कि बताती कि इस तरह कपड़ा नहीं धोना चाहिए, इस तरह कपड़ा धो, इस तरह बर्तन धो, मतलब कोई भी काम करने जाती या फिर कुछ भी बताती नौकर को भी, तो उनका जो बेटा है, बरकत अली का बेटा या फिर बहू, वो दोनों कहते हैं कि देखिए आप लोग का काम करने का अब ज़माना ख़त्म, अब हम लोगों की बारी है, अब आप लोग आराम से रहिए, हम लोगों को करने दीजिए। और कोई भी मतलब आप बोल सकते हैं कोई भी काम करने ही नहीं देते। सिर्फ इन दोनों बरकत अली और उनकी बीवी का काम क्या था, सिर्फ आराम से खाना, हाथ पर हाथ रखे बैठना और फिर उसके बाद से आराम करना या फिर जो भी करना, लेकिन काम नहीं करना है, सिर्फ खाना है और आराम करना है। तो इस तरह होता था। इस तरह करते करते जो है ना बरकत अली थक चुके थे। वो बोले कि थक गया हूँ आराम करते करते, अब चलो हम लोग आराम से अपने ही वो पुराने वाले आशियाने में चले, भले ही हम लोग नमक और रोटी खाएंगे, लेकिन हमारा घर, हमारा आशियाना में हमारा हक होगा। ये बेटे बहू का घर है, अपना घर नहीं है। इस पर किसका राज चलेगा, बेटे बहू का राज चलेगा। चलो हम लोग वापस अपने पुराने वाले आशियाने में चलते हैं, जिस पर सिर्फ और सिर्फ हमारा हक होगा, हका हमारा हुक्म चलेगा।
आगे बढ़ते हैं। आई थिंक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर भी बताइए आप लोग कि हाँ समझ में आ रहा है हर एक चीज़। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर सैयद अहमद ख़ान ने रियाकारी से बचने बचे रहने के लिए कौन से तरह के तरीके बताए हैं? तो सर सैयद कहते हैं भला क्या है और बुरा क्या है यह मालूम करने के लिए हमको सबसे पहले कुरान का मुताला करना चाहिए। बिल्कुल सही बात बोले हैं सर सैयद अहमद ख़ां। सर सैयद कहते हैं कि भला क्या है, क्या अच्छा है और क्या बुरा है, यह मालूम करने के लिए हमें सबसे पहले कुरान का मुताला करना चाहिए, कुरान पढ़ना चाहिए, उसके बाद सुन्नत रसूल पर अमल करना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों की झूठी तारीफ़ से खुश होने के बजाय हमें यह सोचना चाहिए कि वह अच्छाइयाँ मेरे अंदर मौजूद है या नहीं। जो आपके दोस्त हैं वो आपकी तारीफ़ करते हैं तो उस तारीफ़ जो आपके दोस्त कर रहे हैं, तारीफ़ सुनने के बाद आप ये सोचिए कि ये सच में मेरे अंदर क्वालिटी है कि नहीं है, कि झूठी ही तारीफ़ करते जा रहे हैं। और अगर कोई तारीफ़ कर रहा है तो खुश होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप सोचिए कि मैं इससे और भी अच्छा करूँगा या फिर करूँगी। और सबसे उम्दा तरीका यह है कि दुश्मनों की नुक्ताचीनी का जायज़ा लिया लिया जाए और ख़ुद को उन बुरे कामों से बचाया जाए। सबसे उम्दा तरीका, मतलब सबसे अच्छा तरीका यह है कि दुश्मनों की नुक्ताचीनी, यानी कि दुश्मन जहाँ पर रहते हैं वो क्या क्या बात कर रहे हैं उनकी ज़रा बातों को सुन लीजिए, क्योंकि जो दुश्मन है ना वो आपकी गलतियों को चुन चुन कर रखे रहते हैं। अगर उनसे बात करेंगे या फिर उनकी जो बात कर रहे हैं बातें सुनेंगे ना तो आप लोगों को पता चलेगा कि आपके अंदर कौन सी कमी है, और वो सुनकर आप अपने अंदर की कमियों को ठीक कर सकते हैं, बुरे कामों से आप बच सकते हैं जिसका एहसास दुश्मनों ने दिलाया है। दुश्मन एहसास दिला देते हैं कि हाँ आपके अंदर ये कमी है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें जो है ना आप दुश्मनों की नुक्ताचीनी का जायज़ा लेकर ये कमी को दूर कर सकते हैं अपने अंदर की, क्योंकि हमारा दुश्मन ही हमारी खराबियों को बेहतर तरीके से उजागर कर सकता है। बिल्कुल दुश्मन ही हमारी कमियों को, हमारी बुराइयों को चुन चुन कर रखा रहता है। तो अगर हम उनकी नुक्ताचीनी करें, जो भी बातें करते हैं सुने, तो उससे हम लोग को पता चल जाएगा कि हमारे अंदर कौन सी कमी है और उस कमी को हम लोग सुधार सकते हैं। ये बताए हैं सर सैयद अहमद ख़ां रियाकारी से बचने के लिए। अब अगला सवाल है कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का मुख्तसर तारुफ पेश कीजिए। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि सूरज ग्रहण किसे कहते हैं और चांद ग्रहण किसे कहते हैं। मुख्तसर तारुफ करना है, यानी कि ना ही ज़्यादा छोटा और ना ही ज़्यादा लंबा, एकदम मीडियम में आप लोगों को लिखना है। देख लेते हैं आंसर फटाफट। जवाब में लिखा हुआ है कि किसी एक सैयारा या सितारा पर जज़वी या मुकम्मल साया पड़ता है तो ग्रहण होता है। बिल्कुल सही बात है। इसी तरह आप लोगों को भी लिखना है अगर क्वेश्चन पूछे तो। किसी एक सैयारा यानी कि किसी एक प्लानेट या फिर सितारा पर जज़वी यानी कि आधा या फिर मुकम्मल आधा या फिर पूरा परछाई पड़ने लगता है ना, तो ग्रहण लगता है। चूँकि चांद ज़मीन का तवाफ़ करता है, यानी कि चांद जो है ना, चांद मान लीजिए हम लोगों का ये अर्थ हो गया, ठीक है, चांद वो ज़मीन यानी कि पृथ्वी का तवाफ़ करता है, चक्कर लगाता है, ये हो गया आप लोगों का मून, ठीक है। ये जो चांद है पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाता है यानी कि तवाफ़ करता है, और ज़मीन सूरज का तवाफ़ करती है। और ये जो हमारी पृथ्वी है ना, ज़मीन, ये किसका तवाफ़ करती है, किसका चक्कर लगाती है, तो सन का चक्कर लगाती है, सूरज का, ठीक है। इसीलिए चांद और ज़मीन में इस तवाफ़ के दरमियान चांद का ज़मीन और सूरज के दरमियान आ जाना लाज़मी है। इसी वजह से जब ये लोग तवाफ़ करते हैं, पृथ्वी के चारों तरफ चांद जो है ना चक्कर लगाता है और पृथ्वी सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाती है, तो होता ये है कि इस तवाफ़ के दौरान चांद का ज़मीन और सूरज, ये है हमारा पृथ्वी यानी कि ज़मीन और सूरज के बीच इस चांद का आ जाना लाज़मी है, क्योंकि चांद जो है ना तवाफ़ करते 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 यहाँ पर तो बीच में आ ही जाएगा ना चांद। तो मान लीजिए बीच में मून आ गया, चांद आ गया, तो होता यह है कि ऐसी सूरत में चांद का जज़वी या मुकम्मल साया सूरज पर पड़ता है। इस जब इन दोनों के बीच में चांद आ जाता है तो होता यही है ना कि चांद का जज़वी यानी कि आधा या फिर पूरा परछाई जो है ना किस पर पड़ने लगता है, पृथ्वी पर पड़ने लगता है और सूरज जो है ढका हुआ दिखाई देता है। तब ऐसे वाक्य को हम लोग क्या कहते हैं, सूरज ग्रहण कहते हैं। अब इन दोनों के बीच मान लीजिए ये आ गया मून, अब एक बार फिर से बना दे रही हूँ, ये हो गया हम हम लोगों का अर्थ, ठीक है, इसके चारों तरफ मून है और इसके चारों तरफ जो है ना सन के चारों तरफ अर्थ यानी कि पृथ्वी चक्कर लगा रही है, और जो चांद है वो चक्कर लगाते लगाते सूरज और पृथ्वी के बीच में आ जाता है। तो होता ये है ना कि जब चांद सूरज और पृथ्वी यानी कि ज़मीन के बीच में आ जाता है तो चांद की परछाई पृथ्वी पर पड़ने लगती है और सूरज जो है ना चांद से ढका हुआ दिखाई देता है। इस वाक्य को, इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं, सूरज ग्रहण कहते हैं, वही यहाँ पर लिखा हुआ है। और अगर सूरज चांद और ज़मीन के दरमियान आ जाए तो उसे चांद ग्रहण कहते हैं। बिल्कुल सही बात है। आप लोगों को समझा देती हूँ इसको भी कि मान लीजिए हम लोग का ये सन है और इसके चारों तरफ कौन चक्कर लगाता है, अर्थ यानी कि हम लोग का पृथ्वी ज़मीन, और ज़मीन यानी कि पृथ्वी के चारों तरफ कौन चक्कर लगाता है, तो चांद चक्कर लगाता है। तो सन और अर्थ के बीच में जब चांद आ जाता है तो उसको कहते हैं हम लोग सूरज ग्रहण, क्योंकि सूरज ढक जाता है चांद की वजह से और चांद की परछाई पृथ्वी पर पड़ने लगती है, तो उसको तो हम लोग सूरज ग्रहण कहते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि चांद जो है ना चक्कर लगाते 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 इधर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए सन यानी कि सूरज और चांद के बीच में अब कौन आ गया, पृथ्वी आ गया, यानी कि पृथ्वी टपक पड़ी। तो अब क्या होता है कि पृथ्वी की परछाई चांद पर पड़ने लगती है और चांद जो है ना वो ढका हुआ दिखाई देता है। तो इसी को कहते हैं हम लोग, इस घटना को क्या कहते हैं, चांद ग्रहण कहते हैं या फिर चंद्र ग्रहण कहते हैं शुद्ध हिंदी में। तो इस तरह आप लोगों को लिखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन।
सवाल है कि आगा हशर कश्मीरी के ड्रामा निगारी पर एक मजमून लिखिए। आगा हशर कश्मीरी जो है ना, किस तरह के ड्रामा लिखते हैं, उनकी ड्रामा की क्या विशेषताएं हैं, इस पर एक मजमून यानी कि निबंध लिखना है। या फिर या में कर कर दिया है उर्दू तनकीद के आगाज़ और इर्तक़ा पर रोशनी डालिए। उर्दू तनकीद यानी कि तन, उर्दू में तनकीद लिखने की शुरुआत कैसे हुई, किस तरह उर्दू में तनकीद का विकास हुआ, ये आप लोगों को बताना है। तो चलिए जवाब देख लेते हैं फटाफट। जवाब में लिखा हुआ है कि उर्दू ड्रामा निगारी की तारीख़ आगा हशर के नाम के बगैर नामुकम्मल समझी जाएगी। बिल्कुल सही बात है भाई, उर्दू ड्रामा निगारी की बात हो रही हो और आगा हशर का नाम ना लिया जाए तब तो उर्दू ड्रामा निगारी ही पूर्ण नहीं है, यानी कि मुकम्मल नहीं है, नामुकम्मल है। तो उर्दू ड्रामा निगारी की तारीख़ में, हिस्ट्री में आगा हशर का नाम बहुत ही ज़्यादा अहम है। उर्दू ड्रामा में उनकी खिदमात नाकाबिल फ़रामोश है। आगा हशर से पहले उर्दू ड्रामा निगारी अपनी पुरानी डगर पर चल रही थी। उस डगर से इनहराफ करके आगा हशर ने पहले उर्दू ड्रामा निगारी को एक नई राह दी, एक नए सिरे से जो है ना उर्दू ड्रामा निगारी को स्टार्ट किए, आगाज़ किए उर्दू ड्रामा निगारी का। और आगा हशर पहले ड्रामा निगार हैं जिन्होंने ड्रामे में उसरी ज़िंदगी के हक़ाइक़ को मौजू बनाकर पेश किया है और उसे फ़न की हैसियत दी। आगा हशर के ड्रामा निगारी की एक ख़ुसूसियत यह भी है कि उन्होंने मुसज्जे और मुक़फ़्फ़ा इबारत आराई की जगह अवामी गुफ्तगू और लब व लहजा को आम करने की रिवायत कायम किया। इस तरह ड्रामा निगारी के असलूब में एक इनकलाब पैदा किया। और मुख्तसर यह है कि उर्दू ड्रामा निगारी की रिवायत को आगे बढ़ाने और उसे मकबूल आम बनाने में आगा हशर को फ़रामोश नहीं किया जा सकता। बेशक उन्होंने उर्दू ड्रामा को मौज़ू फ़न और असलूब की सतह पर बुलंदी से आशना किया है। तो ये लंबा चौड़ा आप लोगों को आंसर लिखना है। आगे बढ़ते हैं। आर्यभट्ट की साइंसी कारनामों का तफसीली जायज़ा लीजिए। आर्यभट्ट एक साइंटिस्ट के तौर पर जो भी काम किए, जो भी खोज किए, वो आप लोगों को तफसील से लिखना है, एकदम विस्तार से। तो जवाब देख लेते हैं। आज से डेढ़ हज़ार बरस कबल आर्यभट्ट ने इल्म नजूम के ऐसे असूल वज़े किए थे जिनको देखकर आज के साइंसदां हैरत ज़दा थे। इल्म नजूम यानी कि डेसिमल सिस्टम। सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के सिलसिले में तफसीली मालूमात आर्यभट्ट ने ही कराई। एक मिनट, इसको थोड़ा सा मैं और आगे कर लेती हूँ। हाँ, अब देखिए फिर से मैं पढ़ देती हूँ। आर्यभट्ट ने एक किताब आर्य सिद्धांत और तंत्र के नाम से लिखी और पहली बार यह साबित किया कि ज़मीन गोल है और यह अपने महूर पर घूमते हुए सूरज की गर्दिश करती है। जी हाँ, आर्यभट्ट ने किताब जिसका क्या नाम है, आर्य सिद्धांत और तंत्र, ये किताब लिखी और पहली बार आर्यभट्ट ने यह साबित करके दिखाया कि ज़मीन यानी कि हम लोग का जो पृथ्वी है वो गोल है, चपटी नहीं है। नहीं तो सभी लोगों को यही मालूम था कि हम लोग की पृथ्वी जो है ना वो चपटी है, लेकिन इन्होंने साबित कर दिया कि हम लोग का जो ज़मीन है पृथ्वी ये गोल है और ये अपने अक्ष पर घूमते हुए सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाती रहती है। और कहा जाता है कि मशहूर माहिर इल्म रियाजी पाइथागोरस की रहनुमाई आर्यभट्ट ने ही की थी। बिल्कुल सही बात है, जो मशहूर साइंटिस्ट पाइथागोरस थे उनकी भी रहनुमाई आर्यभट्ट ने किया था, यानी कि उनको भी सलाह मशवरे देने का काम करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उर्दू में नाविल निगारी पर एक मजमून लिखिए। उर्दू में नाविल निगारी, कैसे नाविल लिखा जाता है, नाविल निगारी की शुरुआत कैसे हुई, आगाज़ व इर्तिक़ा के बारे में लंबा चौड़ा मजमून लिखकर आप लोग को खड़ा कर देना है, निबंध लिखना है। तो चलिए जवाब देख लेते हैं। उर्दू में नाविल निगारी की इब्तिदा नज़ीर अहमद के नाविल नाविलों से होता है। बिल्कुल सही बात है। उर्दू में नाविल निगारी की शुरुआत, नाविल लिखने की शुरुआत जो है ना नज़ीर अहमद के नाविलों से होता है। और ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछ देता है कि उर्दू में नाविल नाविल निगारी की इब्तिदा किससे हुई, और ऑप्शन में दिया रहता है नज़ीर अहमद, तो आप लोग को नज़ीर अहमद टिक करना है। ठीक है, तो नज़ीर अहमद के नाविलों से ही नाविल लिखने की शुरुआत हुई। इन्होंने उर्दू के चंद इस्लाही नाविलें लिखे। उनके बाद रतन नाथ सरशार ने सैर कहसार और फ़साना आज़ाद लिखकर इस फ़न को आगे बढ़ाया। देखिए नज़ीर अहमद तो नाविल निगारी के स्टार्ट कर दिए, शुरुआत कर दिए। उसके बाद से नज़ीर अहमद के बाद जो नाम आता है वो नाम है रतन नाथ सरशार। रतन नाथ सरशार जो है ना, ये सैर कहसार, फ़साना आज़ाद नाम के इस तरह के नाविल लिखकर नाविल निगारी की फ़न यानी कि कला को आगे बढ़ाएं। उसके बाद से किसका नाम आता है? रतन नाथ सरशार के बाद से नाम आता है अब्दुल हलीम शुरूर का। अब्दुल हलीम शुरूर ने तारीख़ी नाविलों को तारीख़ी नाविलों की दाग बैल डाली, यानी कि अब्दुल हलीम शुरूर जो है ना, ये हिस्टोरिकल नाविल लिखना स्टार्ट कर दिए, ये हिस्टोरिकल नाविल लिखते थे। उनके बाद कई और नाविल निगार उभर कर सामने आए, जिनमें एक बहुत ही अहम नाम मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा का है। मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा, इन्होंने उमराव जान अदा लिखकर उर्दू नाविल के फ़न को न सिर्फ फ़रोग़ ही दिया बल्कि इसे उरूज पर भी पहुंचाया। बिल्कुल सही बात है। मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा जो है ना, ये जो नाविल लिखे उमराव जान अदा, ये नाविल इतना ज़्यादा फेमस हुआ, इतना ज़्यादा मशहूर कि ये नाविल लिखने के बाद उर्दू नाविल निगारी की जो फ़न है, कला, बहुत ऊंचाई तक पहुंच गई। उसके बाद से रुसवा के बाद प्रेमचंद और तरक्की पसंद नाविल निगारों ने इस फ़न में बेश बहा इजाफ़े किए। हाँ रुक जाइए, यहाँ से मैं आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ। हाँ, मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा के बाद प्रेमचंद और तरक्की पसंद नाविल निगारों ने इस फ़न में बेश बहा इजाफ़ा किए। मर्द नाविल निगारों में शाना शाना बशाना ख़वातीन नाविल निगार कुर्रतुल ऐन हैदर, इस्मत चुगताई, जिलानी बानो, खदीजा मस्तूर और हाजरा मसरूर वगैरह ने भी इस फ़न को तरक्की दी। बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा वगैरह नाम भी है, तो इस तरह आप लोगों को लिखना है। और यहाँ पर भी लिखा हुआ है अस्र हाजिर में, तो इस तरह आप लोग इतना लंबा लिख भी सकते हैं और चाहे तो इसको आप लोग शॉर्ट कर भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू, ये जो चैप्टर है इस चैप्टर का मरकज़ी ख़्याल पेश करना है, यानी कि थीम बताना है कि इस चैप्टर में क्या बताया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसका भी जवाब। ज़ेर निसाब इक़्तिबास का मरकज़ी ख़्याल इस्लाह है। तौबतुल नसूह नज़ीर अहमद का ऐसा नाविल है जो इस्लाह के नुक्ता नज़र से लिखा गया है। वैसे तो नज़ीर अहमद के सारे नाविल इसी मकसद के तहत लिखे गए हैं, लेकिन तौबतुल नसूह में एक ख़ास मकसद औलाद की इस्लाह करना है, औलाद की इस्लाह करना है। ज़ेर निसाब इक़्तिबास से भी यही ज़ाहिर होता है कि माँ बेटी की गुफ्तगू मजहबी बातों से शुरू होती है और आखिर में फहमीदा और नसूह औलाद की इस्लाह का बेड़ा उठाते हैं। हाँ, आप लोग ये नावल पढ़े भी होंगे, मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा, इन लोगों की गुफ्तगू स्टार्ट होती है, फहमीदा और मंझली बेटी रहती है उसकी हमीदा। तो माँ और बेटी में जो है ना गुफ्तगू स्टार्ट होता है मजहबी बातों से और लास्ट में जाकर फहमीदा बात करते करते सो जाती है डर कर, और फिर फहमीदा और उनका जो हस्बैंड है नसू, वो दोनों जन जो है ना अपने औलाद को मतलब आप बोल सकते हैं शिक्षा देने के लिए तैयार होते हैं। वो बोलती है कि मैं अपने दोनों बेटियों को शिक्षा दूंगी, पढ़ाऊंगी लिखाऊंगी और आप अपने दोनों बेटे को पढ़ाएंगे। तो इस तरह अपने औलाद की इस्लाह का बेड़ा उठाते हैं। तो इस तरह आप लोगों को लिखना है। आगे बढ़ते हैं, नज़ीर अहमद के नावल निगारी का जायज़ा लीजिए। नज़ीर अहमद किस तरह की नावल निगारी करते हैं, नावल किस तरह लिखते हैं, इनकी क्या खसूसियत है, ये आप लोगों को लिखना है। तो नज़ीर अहमद उर्दू के पहले नावल निगार तस्लीम किए जाते हैं। नज़ीर अहमद को ही उर्दू का पहला नावल निगार कहा जाता है, ये याद रखिएगा। उन्होंने अपनी बेटियों की इस्लाह की खातिर नावलें लिखे। ये नावल किस लिए लिखे? अपनी बेटियों के लिए, अपनी बेटियों की पढ़ाई लिखाई के लिए। ज़ाहिर है कि नज़ीर अहमद ने यह नावलें एक इस्लाही जज्बा और एक मकसद के लिए लिखे, इसलिए इन नावलों का फ़न पर मुकम्मल उतरना नामुमकिन था। नज़ीर अहमद के सामने नावल का कोई नमूना मौजूद नहीं था, फिर भी उन्होंने नावल में इन सारे अज्ज़ाए को इस्तेमाल में लाया जो बाद में इसके अज्ज़ाए तरकीबी करार दिए गए। देखिए, जब नावल निगारी नावल लिखना स्टार्ट किए नज़ीर अहमद, तो दूसरा कोई नावल था ही नहीं, ये पहली बार नावल लिखे थे। और जो भी नावल में चीज़ें ज़रूरी होती हैं, जो भी अज्ज़ाए तरकीबी होती है, जो नावल में रखा जाता है, वो हर एक चीज़ मौजूद था नज़ीर अहमद जो नावल लिखे थे। तो ये सबसे बड़ी बात है, जबकि नावल का कोई एक नमूना भी नहीं था इनके पास कि नावल देख देख कर कैसे लिखा जाता है, क्या चीज़ उसमें रहना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं था। लेकिन फिर भी जब ये नावल लिखे ना, तो वो उसके अज्ज़ाए तरकीबी बन गई, यानी कि वो चीज़ें उसमें मौजूद थी जो नावल में होना चाहिए। हाँ, अलबत्ता इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि पेशकश में वह फ़नी हुनरमंदी और चाबुकदुस्ती नहीं थी जो बाद के नावल निगारों में देखने को मिलती है। फिर भी नज़ीर अहमद ने नावल के फ़न को फ़रोग़ दिया और उसे मकबूल आम बनाने में अहम रोल अदा किया। जैसा कि ऊपर लिखा गया है कि नज़ीर अहमद नावल की इब्तदाई है। देखिए यहाँ पर हाँ, नज़ीर अहमद के नाविल इब्तदाई हैं, इसलिए यह खामियों से पाक नहीं। तो यही बात है कि नज़ीर अहमद पहली बार नाविल लिखे थे, तो पहली बार कोई भी काम किया जाता है तो थोड़ा सा तो मिस्टेक होता है, लेकिन जो नाविल ये लिखे थे ये पूरी तरीके से आप बोल सकते हैं एकदम परफेक्ट था, लेकिन थोड़ी बहुत खामियां तो रहती हैं, तो इसलिए खामियों से पाक नहीं है आप बोल सकते हैं। इसमें थोड़ी थोड़ी गलतियां भी हैं नाविल में, लेकिन स्टार्टिंग है तो उतनी तो गलतियां चली गई, कोई दिक्कत ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं। मकतूब निगारी के क्या फ़ायदे हैं? मकतूब निगारी नस्र नसरी सिन्फ़ अदब है। मकतूब निगारी यानी कि जो हम लोग लेटर राइटिंग लिखा जाता है, ख़ुतूत निगारी आप बोल सकते हैं। ख़ुतूत निगारी के क्या फ़ायदे यही बताना है। तो ख़ुतूत निगारी यानी कि मकतूब निगारी नसरी असनाफ़ का नसरी असनाफ़ अदब है, यानी कि नसर की कैटेगरी में आता है, क्योंकि ख़ुतूत जो है ना आम बोलचाल की तरह जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं उसी तरह लिखा जाता है, इसीलिए मकतूब निगारी क्या है, नसरी सिन्फ़ अदब है। फ़न जैसा भी हो फ़ायदा तो होता ही है। मकतूब निगारी से यह फ़ायदा होता है कि वह जिस ज़माने में लिखा जाता है उस ज़माने की हालत, एक मिनट, उस ज़माने की उस ज़माने के हालात और उसके तसव्वुर हमारे सामने होती है। ऐसा तब होता है जब मकतूब निगार फ़नकार हो। आम ख़ुतूत लिखने वालों के ख़ुतूत में यह ख़ुसूसियत नहीं पाई जाती। कहा जाता है कि ख़त से आधी मुलाकात हो जाती है। बिल्कुल सही बात है। देखिए कोई भी फ़न हो, कोई भी आर्ट हो, उससे फ़ायदा तो होता है, और मकतूब निगारी जो है ना इससे फ़ायदा होता है। इससे फ़ायदा ये होता है कि जिस ज़माने में ये ख़त लिखा जाता है, मतलब जिस ज़माने में मकतूब निगारी की जाती है उस ज़माने के हालात और उस वक्त के तसव्वुर हमारे सामने होती है। मतलब उस वक्त क्या होता था, किस तरह की बातें की गई है, ये सारा जो है ना उस वक्त के हालात के बारे में हमें पता चलता है। और ऐसा तब होता है जब मकतूब लिखने वाला यानी कि ख़त लिखने वाला जो है ना फ़नकार हो, यानी कि आर्टिस्ट हो। ऐसे नॉर्मली जो आम ख़ुतूत लिखे जाते हैं उसमें ये खसूसियत की विशेषता हो ही नहीं सकती। जो ख़त लिखने में यानी कि मकतूब निगारी में माहिर है, आर्टिस्ट है, उसमें ये विशेषताएं झलकती हैं। और कहा जाता है कि ख़त जो है ना, ख़त को आधी मुलाकात भी कहा जाता है, यानी कि ख़त से आधी मुलाकात हो जाती है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। गालिब के अलावा कितने कलमकारों के मकातीब किताबी शक्ल में शाये हुए हैं? गालिब को छोड़कर कितने कलमकारों के मकातीब यानी कि ख़ुतूत जो है ना किताबी शक्ल में शाये हुए हैं? तो देखिए गालिब के अलावा जिन कलमकारों के मकतूबात किताबी शक्ल में मौजूद हैं उनमें सर सैयद, हाली, शिबली, मेहदी अफ़ादी, सैयद सुलेमान नदवी, फ़ैज़ अहमद फ़ैज़, मजनू गोरखपुरी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नाम काबिल ज़िक्र हैं। इन सभी लोगों के जो ख़ुतूत का आप बोल सकते हैं किताब वो प्रकाशित हुआ है, शाये हुआ है। गालिब को छोड़कर बताना था कि कितने लोग जो है ना, कितने लोगों का ख़ुतूत का किताब प्रकाशित हुआ है, तो इतने सारे लोगों का नाम लिखा गया है। आप सभी लोगों का नाम भी लिख सकते हैं और इसमें से अगर कुछ भूल जाते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सवाल पूछता है तभी आप लोगों को ये आंसर लिखना है। आगे बढ़ते हैं।
Urdu के मकतूब निगारी की इब्तिदा और इर्तिक़ाई पर रोशनी डालिए। उर्दू के मकतूब निगारी यानी कि उर्दू में जो लेटर राइटिंग ख़ुतूत निगारी की इब्तिदा कैसे हुई, शुरुआत कैसे हुई, आगाज़ व इर्तिक़ा यानी कि कैसे शुरुआत हुआ, विकास कैसे हुआ, कैसे उर्दू में मकतूब निगारी आगे बढ़ा, ये आप लोग को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा है कि उर्दू में मकतूब निगारी की फ़न से इनकार की गुंजाइश नहीं, इसकी इब्तिदा का सही तयीन करने के लिए दफ्तर चाहिए। हाँ, इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि गालिब से क़िब्ल उर्दू के जो मकतूब निगारी के नमूने मिलते हैं उसमें अलक़ाब व आदाब के अलावा अदक और भारी अल्फाज इस्तेमाल होते थे। ख़त मक़फ़े व मसजे इबारत में होते थे। गालिब ने इस रोश को न सिर्फ ख़त्म किया बल्कि मकतूब निगारी के फ़न को एक नए अलक़ाब व आदाब दिए, मुरासला को मुकालमा बना दिया। तो इस तरह आप लोगों को आंसर लिखना है अगर ये क्वेश्चन पूछता है तो। देखिए थोड़ा लंबा वीडियो बन रहा है क्योंकि ये पाँच नंबर वाला है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही मैं उठाई हूँ, जो कि आप लोग के एग्जाम में पूछने के मतलब चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आप लोग हर एक क्वेश्चन पर कमांड कर लेना है, एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है। और बीच बीच में मैं आप लोग को याद दिला दे रही हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, अभी तक लाइक नहीं किए तो शेयर कर दे, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। क्वेश्चन देखते हैं कि अफसाने के इर्तिक़ाए का जायज़ा लीजिए। अब बताना है आप लोगों को अफसाना यानी कि कहानी लिखने की शुरुआत कैसे हुई, इसका आगाज़ और वह विकास कैसे हुआ, ये आप लोगों को लंबा चौड़ा आंसर में लिखना है। तो देखते हैं, अफसाना दौर जदीद की पैदावार है। उर्दू के पहले अफसाना निगार कौन है, यह तहकीक तलब अमर है। कोई सज्जाद हैदर यल्दरम को उर्दू का पहला अफसाना निगार मानता है तो कोई अली महमूद को। चूँकि यल्दरम का अफसाना नशे की पहली तरंग उन्नीस सौ ईस्वी में शाये हुआ यानी कि प्रकाशित हुआ था और उन्नीस सौ चार में अली महमूद का अफसाना छाओ मंजर आम हुआ था। देखिए यल्दरम का जो है ना अफसाना कहानी नशे की पहली तरंग ये उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ ईस्वी में शाये हुआ, लेकिन उन्नीस सौ चार में महमूद का अफसाना छाओ मंजर आम हुआ, प्रकाशित हुआ। इस बहस से क़तई नज़र हम कतई नज़र हम प्रेमचंद को उर्दू का पहला अफसाना निगार और उर्दू का पहला अफसाना दुनिया का अनमोल रतन को मानते हैं। इस हिसाब से अगर देखा जाए तो उर्दू का पहला अफसाना निगार किसको माना जाता है, तो प्रेमचंद को माना जाता है और पहला अफसाना दुनिया का अनमोल रतन है, जिसकी शायद जिसको प्रकाशित कब किया गया, उन्नीस सौ तीन ईस्वी में किया गया था। उन्नीस सौ तीन में ये दुनिया का अनमोल रतन, ये जो कहानी है ये प्रकाशित हुआ था। आगे बढ़ते हैं, उर्दू अफसाने के इर्तिक़ा में नियाज़ फ़तेहपुरी, सज्जाद यल, हैदर यल्दरम और मजनू गोरखपुरी का नाम अहम है। अफसाने के इर्तिक़ा में पंडित सुदर्शन, आज़म आज़म करेवी, सुहैल अज़ीमाबादी, कृष्ण चंद्र बेदी, मंटू, इस्मत चुगताई, खदीजा मुस्तौर, जिलानी बानो, वाजिद तबस्सुम, हाजरा मसरूर और शकीला अख्तर वगैरह के वगैरह ने अफसाने के इर्तिक़ा में अपनी तख्लीक़ात से अहम रोल अदा किया है।
आगे देखिए, आगे भी लिखा हुआ है कि तरक्की पसंद तहरीक और जदीदियत के रुझानात ने भी अफसाने के इर्तिक़ाए को फ़रोग़ दिया। अब हालात यह है कि बेसग़ीर में उर्दू अफसाना निगारों की एक लंबी फ़हरिस्त है जिसके लिए एक दफ्तर चाहिए। तो ये लंबा चौड़ा आंसर आप लोग को लिख देना है। कमर जहाँ के अफसानों के मौज़ूआत पर रोशनी डालिए। कमर जहाँ के अफसानों के मौज़ूआत यानी कि जब कमर जहाँ अफसाना यानी कि कहानी लिखते हैं तो कहानी के क्या मौजू होते हैं, क्या टॉपिक होते हैं, किस तरह की वो कहानी लिखा करते हैं, ये लंबा चौड़ा आप लोगों को लिखना है जवाब में। कहा जाता है कि फ़नकार अपने अहद का आईनादार होता है और उसकी तख्लीक़ात उस अहद की अक्कास है। फ़नकार जिस माहौल में सांस लेता है, जिस माहौल में जीता है, उठता है, बैठता है, उसी गर्द व पेश की हालात को अपनी कहानियों का मौजू बनाता है। बिल्कुल सही बात है। फ़नकार यानी कि जो आर्टिस्ट होता है, जिस माहौल में रहता है, जिस माहौल में सांस लेता है, जीता है, जागता है, उठता है, बैठता है, उसी माहौल को मौजू बनाकर अपनी कहानियों में उतारता है। मतलब उसी माहौल को जो है ना कहानी का मौजू बना देता है, उस अफसाना का टॉपिक बना देता है और उसी को टॉपिक बनाकर कहानी यानी कि अफसाना लिखता है। और कमर जहाँ भी उसी तरह थे, जिस माहौल में ये रहते थे ना उसी माहौल को अपनी कहानियों में मौजू बनाए। कमर जहाँ ने अपनी कहानियों का मौजू भी अस्र हाजिर के मसाइल को बनाया है। आज के साइंसी व मादी दौर में इंसान जिन माहौल जिन मसाइल से दो चार है उसे कमर जहाँ ने कहानियों में बड़े खूबसूरत अंदाज़ में समोया है। जी बिल्कुल, अभी के ज़माने में जो इंसान जिस मसले से दो चार हैं, जो अभी के ज़माने में लोग जो है ना सोचते समझते जो चीज़ें देखते हैं, जो उनके साथ घटनाएँ होती हैं, उस घटनाएँ और उस कहानियों को बड़े खूबसूरत अंदाज़ में जो है ना कमर जहाँ अपनी कहानियों में समोया, बहुत ही अच्छे तरीके से पेश किए हैं। तो ये सबसे बड़ी इनकी खूबी थी कि ये जिस माहौल में रहते थे और जिस माहौल में जीते थे, जागते थे, उठते थे, बैठते थे, उसी माहौल को अपनी कहानी का मौजू बना लिए, टॉपिक बना लिए, जो कि हर इंसान के साथ मतलब वो घटनाएँ, वो बातचीत, वो चीज़, मतलब जो घटनाएं हर इंसान के साथ होती है उसी चीज़ को जो है ना टॉपिक बनाकर ये अपनी कहानी में उतार दी है। ये सबसे बड़ी इनकी खसूसियत है। आज के हालात में मादा परस्ती की बढ़ते हुए रुझानात और अखलाकी ज़वाल कमर जहाँ की कहानियों के मौज़ूआत हैं और इस मौजू को उन्होंने अपने अफसानों में बड़े सादा अंदाज में पेश किया है। तो इस तरह आप लोगों को आंसर लिखना है। आगे बढ़ते हैं। कहानी का उन्वान कटी हुई शाख क्यों है, वाज़ह कीजिए। कहानी का जो टाइटल है कटी हुई शाख, ये कटी हुई शाख क्यों रखा गया है आप लोगों को बताना है। तो देखिए, कटी हुई शाख कमर जहाँ का एक कामयाब अफसाना है। जिस पस मंज़र में कहानी की तख्लीक हुई है, इस मुनासबत से अफसाने का उन्वान कटी हुई शाख बहुत उम्दा है। बिल्कुल सही बात है। जिस पस मंज़र, जिस नज़रिए से इस कहानी की तख्लीक की गई है, जिस कहा जिस मन जिस नज़रिए से इस कहानी को लिखा गया है ना, अगर उस हिसाब से देखा जाए तो इस अफसाना यानी कि इस कहानी का उन्वान टाइटल जो है कटी हुई शाख बिल्कुल परफेक्ट है। इस अफसाने का किरदार मरकज़ी रुपया कमाने के लिए खलीजी ममालिक जाता है। बिल्कुल, इस अफसाने का जो किरदार है मरकज़ी, जिसका नाम नहीं लिया गया है, वो रुपए कमाने के लिए दूसरे मतलब विदेश में जाता है। वहाँ वह रुपए तो कमा लेता है लेकिन खुद को मुआशरे से कटा हुआ महसूस करता है और जब अपने वतन वापस आता है तो वो अपने आप को अजनबी सा महसूस करने लगता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि अफसाने का उन्वान कहानी के मुनासबत से रखा गया है, जो मुनासिब और सही है। बिल्कुल, ये कहानी मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ। कटी हुई शाख, इस कहानी में यही बताया गया है कि एक व्यक्ति, एक इंसान जो है ना, अपने माँ बाप, अपने दोस्तों को, अपने घर परिवार, अपने मुल्क को छोड़कर दूसरे देश में चला जाता है सिर्फ पैसे कमाने के लिए। वहाँ पर पैसा तो कमा लेता है, उसके पास धन दौलत तो हो जाती है, लेकिन फिर भी अपने आप को कटा हुआ महसूस करता है, अपने आप को खुशी फील नहीं करता। और जब बहुत साल के बाद अपने मुल्क वापस लौटता है, अपने घर, अपने माता पिता के वापस अपने माता पिता के पास वापस लौटता है, अपने दोस्तों से मिलता है, तो वो अपने आप में अजनबी सा महसूस करता है, क्योंकि उसके माता पिता भी उसे पहचानने से इनकार कर देते हैं। और तब उसको पता चलता है कि जब एक बार रिश्ता टूट जाता है तो उसे दोबारा जोड़ा नहीं जा सकता। जिस तरह एक पेड़ से, एक दरख्त से उसकी शाख यानी कि उसकी जो टहनी है कट कर अलग हो जाती है और फिर उस शाख को, उस टहनी को उस दरख्त यानी कि उस पेड़ में नहीं जोड़ा जा सकता है, बिल्कुल उसी तरह जब एक बार रिश्ता टूट जाता है, टूट कर अलग हो जाता है, तो वो रिश्ते को फिर से दोबारा जोड़ा नहीं जा सकता है। यही बात इस कहानी में बताई गई है और इस हिसाब से देखा जाए तो इस कहानी का जो टाइटल है कटी हुई शाख एकदम परफेक्ट बैठता है। तो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि ज़ेर निसाब अफसाना आशियाना के मरकज़ी किरदार पर रोशनी डालिए। आशियाना नाम का जो अफसाना है, कहानी, इसका जो मरकज़ी किरदार, उस पर आप लोगों को रोशनी डालना है। मरकज़ी किरदार कौन है उनके बारे में आप लोगों को बताना है। तो चलिए जवाब देखते हैं कि ज़ेर निसाब अफसाना आशियाना का मरकज़ी किरदार बरकत अली और उनकी बीवी ज़रीना है। बरकत अली नौकरी से सबकदोश हो चुके हैं और तन्हाई महसूस करते हुए अपने बेटे और बहू के साथ रहने लगते हैं। ठीक है, कुछ दिनों तक तो हालात ठीक थे, लेकिन धीरे धीरे हर काम के लिए उन्हें बहू बेटे का मोहताज होना पसंद नहीं आया। उन्होंने ज़रीना से अपने दिल की बात कही। ज़रीना ने सोचा कि अपना घर अपना ही होता है, जहां अपनी हुक्मरानी होती है, किसी का मोहताज नहीं होना पड़ता है। यह सोचकर ज़रीना ने फिर अपना आशियाना आबाद करने का सोच लिया। बिल्कुल सही बात है। बरकत अली और बीवी, उनकी बीवी जो है ना, वो अपने बेटे बहू के घर जाते हैं, लेकिन फिर भी आ, मतलब वहाँ पर उनका हुक्म नहीं चल पाता है। कोई भी काम करने के लिए जाते हैं तो उनके बेटे और बहू रोक देते हैं, बोलते हैं कि अभी आप लोग का आराम करने का उम्र है, आप लोग आराम कीजिए। सिर्फ उन लोगों का काम था आराम करना, खाना, फिर थोड़ा सा अखबार पढ़ना या फिर जो भी है, मतलब आराम करने के अलावा और खाने के अलावा और कोई काम नहीं था। तो इस तरह जो है ना बरकत अली अपने आप को वहाँ पर आज़ाद फील नहीं कर पा रहे थे। वो बोले अपने बीवी से कि चलो हम लोग पुराने वाले आशियाने में, हम लोग अपने घर में चलते हैं, जहाँ पर हम लोगों का अपना घर होगा, अपना आशियाना होगा और उस पर सिर्फ हम लोगों का हुक्म होगा। ये बेटे और बहू का घर है, इस पर तो बेटे और बहू का हुक्म है ना। तो इस तरह जो है ना वो पुराना आशियाना आबाद करने चले जाते हैं।
आगे बढ़ते हैं। सुहैल अज़ीम आबादी के बारे में कम अज़ कम दस जुमले तहरीर करें। सुहैल अज़ीम आबादी के बारे में कम से कम दस जुमले लिखने हैं, यानी कि दस सेंटेंस में। तो देखिए, सुहैल अज़ीम आबादी उर्दू के मारूफ अफसाना निगार हैं। यह प्रेमचंद स्कूल के अफसाना निगार कहे जाते हैं। उनका असल नाम मुजीबुर रहमान था। उनके दो बेटे लतीफ़ुर रहमान और शानुल रहमान हैं। सुहैल अज़ीम आबादी ने ऑल इंडिया रेडियो की मुलाजमत की, जॉब किए। इस सिलसिले में श्रीनगर कश्मीर भी गए। सुहैल अज़ीम आबादी ने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा उर्दू के उर्दू की तरवीज़ व इशाअत में गुजारा। उर्दू की तरवीज़ व इशाअत में गुजारा। इसकी तहत वह छोटा नागपुर भी गए और सात सालों तक उर्दू की तरवीज़ व इशाअत का काम अंजाम देते रहे। सुहैल अज़ीम आबादी के अफसानों का दूसरा मजमुआ नए पुराने हैं, जो कि उन्नीस सौ क्या लिखा है, उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में शाये हुआ था, प्रकाशित हुआ था। ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़ते हैं। अफसाना फ़रार, फरार, फ़रार नाम का ये जो कहानी है इसका मरकज़ी ख्याल बताना है, इसका थीम बताना है कि आखिर फ़रार नाम के इस अफसाने में क्या बताया गया है। तो मैं आप लोगों को शुरुआत में ही बता दी कि महमूद मरकज़ी किरदार है, मेन कैरेक्टर, वही यहाँ पर लिखा होगा। देखिए, महमूद मोहम्मद मोहसिन का अफसाना, मोहम्मद मोहसिन का अफसाना फ़रार नफ्सियाती अफसाना है। ये फ़रार नाम का ये जो कहानी है किस तरह का कहानी है, तो नफ्सियाती यानी कि साइकोलॉजिकल स्टोरी है, जो कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन द्वारा लिखा गया है। इस अफसाने का मरकज़ी किरदार महमूद है। कौन है? महमूद है। मैं आप लोगों को बताई भी। अफसाना निगार ने इसके किरदार का नफ्सियाती तजर्बा किया है। महमूद हसूल तालीम के लिए सरगर्दा रहता है और वह आम नौजवानों की बरख़िलाफ़ एक ऐसी मिसाल ज़िंदगी गुजारना चाहता है जो अच्छे और होनहार तालिब इल्म की शनाख्त हो। कभी कभी दोस्तों के वरगलाने पर सिर व तफरीह की तरफ भी माइल हो जाता है। वह एक नफ्सियाती उलझन का शिकार रहता है। बचपन में ही अपनी माँ की सख्त मिजाजी, शिद्दत पसंदी और मर्द पर औरत की हुक्मरानी ने लाशऊरी तौर पर उसे औरत से मुतवहश और मुनफ़र्द बना दिया है। और हसूल तालीम के बाद उसे अच्छी अच्छी सी मुलाजमत यानी कि जॉब मिल जाती है, फिर शादी होती है, लेकिन उस ज़हनी खलफशार की वजह से उसकी अज़दवाजी ज़िंदगी जो है ना अधूरी और नामुकम्मल रह जाती है। ज़िंदगी की यही कश्मकश इस अफसाने का मरकज़ी ख्याल है, जिसे अफसाना निगार ने महमूद के किरदार की शक्ल में हमारे सामने पेश किया है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। रिया मजमून का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। ये रिया नाम का ये जो मजमून है निबंध, इसका थीम बताना है कि इस चैप्टर में, इस मजमून में क्या बताया गया है। तो चलिए देखते हैं। सर सैयद ने अपने मजमून में रिया की सही मफ़हूम की वजाहत की है और कहा है कि लोग आम तौर पर रिया का तज्ज़िया तज्ज़िया यूँ करते हैं कि दिल में बात कुछ हो और ज़ाहिर में कुछ कहा जाए। बिल्कुल जो सर सैयद अहमद ख़ान हैं इस निबंध के माध्यम से यही लोगों को बताना चाहते हैं, वजाहत करना चाहते हैं कि रिया का लोग तज्ज़िया इस तरह करते हैं ना, इस तरह दिखाते हैं कि मतलब वो बात कुछ और करते हैं लेकिन दिल में उनके कुछ और ही रहता है। मतलब अपने आप को दिखाते कुछ और है लेकिन असल में कुछ और ही रहते हैं। लेकिन रिया सिर्फ वही तक महदूद नहीं है कि बल्कि अक्सर ऐसा होता है कि समझने वाला खुद मुगालते में रियाकारी का मर-, मर्तकब हो जाता है। सर सैयद के नज़दीक रियाकारी का ताल्लुक़ ज़ाहिरी अमल या रद्द अमल से नहीं है, बल्कि रिया उस दाखिली ज़हनी पेचीदगी का नाम है जो कभी दोस्तों की झूठी तारीफ़ से पैदा होती है और कभी दुश्मन की खूबियों को ऐब बताकर ज़हनी इंतशार में डाल दी जा डाल देता है। नतीजा यह होता है कि आदमी अपनी खुद एतमादी खो देता है और अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं कर पाता। इस कश्मकश के मौके पर अगर गौर किया जाए तो इंसान के दुश्मन दोस्त के मुकाबले में नुकसानदा साबित होते हैं। यह बिल्कुल सच है कि दुश्मन सिर्फ ऐब जोई करता है लेकिन दोस्त तो झूठी तारीफ़ करके मुगालते में डाल देता है। सर सैयद ने इस मज़मून में इस नफ्सियाती कश्मकश से बचने के लिए कुछ उसूल मुरत्तब किए हैं जिस पर अमल करके हम न सिर्फ रियाकारी से बच सकते हैं बल्कि ख़ुद गर्ज़ी, लालच और तास्सुब जैसी खामियां जो ख़ुफ़िया तौर पर हमारे अंदर रियाकारी के बीज बोती रहती है उससे महफूज रह सकते हैं। इस मज़मून का मरकज़ी ख़याल भी यही है। तो इस तरह आप लोगों को आंसर लिख देना है। इतना लंबा चौड़ा आप अगर लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, नहीं तो आप लोग इसको शॉर्ट भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शामिल निसाब मकतूब शहबाज का खुलासा पेश कीजिए। आप लोग के जो सिलेबस में मकतूब यानी कि ख़त है शहबाज का लिखा हुआ, उसका खुलासा करना है कि वो अपने ख़त में क्या क्या बातें किए हैं और किसको ये ख़त लिखे हैं। तो जवाब में देखिए लिखा हुआ है कि अब्दुल गफ़ूर शहबाज ने ज़ेर निसाब मकतूब अपनी बेटी सुगरा को लिखा है। यानी कि अब्दुल गफ़ूर शहबाज जो ख़त लिखे हैं वो ख़त अपनी बेटी को लिखे हैं और मकतूब के ज़रिए उन्होंने यह मालूम किया है कि उनकी वालिदा यानी उनकी बेगम उन्हें ख़त क्यों नहीं लिखती। साथ ही उन्हें साथ ही उन्होंने बेटी से यह भी दरियाफ़्त किया है कि वह अपना सबक याद कर रही हैं या नहीं। ख़त में यह अपनी दोनों बेटियों के लिए दुआ भी करते हैं कि वह तालीम हासिल करके बेहतर से बेहतर ज़िंदगी गुजारने की अहल हो जाए। तो इस तरह ढेर सारी बातें किए हैं। ख़त में उन्होंने यह भी लिखा है कि मुहर्रम की छुट्टी में वह ज़रूर आएंगे। उन्होंने अपने ज़ख्म और उसकी तकलीफ़ के बारे में भी लिखा है और फ़िलहाल उसमें आराम है के बारे में भी लिखा है। तो इस तरह अब्दुल गफ़ूर शहबाज जो है ना अपनी बेटी से ढेर सारी बातें की हैं, जो कि इस तरह आप लोगों को लिख देना है। आगे बढ़ते हैं। रुकैया भाभी का सरापा कम अज़ कम दस जुमलों में तहरीर करें। रुकैया भाभी जो कि किरदार हैं, रुकैया भाभी नाम के जो अफसाना कहानी है उसका मरकज़ी किरदार रुकैया भाभी हैं। तो इनके सरापा कम अज़ कम दस जुमलों में, दस सेंटेंस में आप लोगों को लिखना है इनके बारे में। तो चलिए देख लेते हैं। रुकैया भाभी की ज़ात सरापा रोशनी थी, ऐसी रोशनी जो खुद जलकर दूसरों के अंधेरे को दूर करती थी। भाभी हमदर्दी की मूरत थी, एसार वफा उनमें कूट कूट कर भरी थी। दूसरों के कान दूसरों के कान नहीं, सॉरी, दूसरों के काम आना उनकी फितरत में शामिल था। वह लेक्चरर थी और ट्यूशन भी पढ़ाती थी। एक गरीब लड़की को अपने खर्च से पढ़ा रही थी। घर की सारी ज़िम्मेदारियों को वह बखूबी पूरा करती थी। उनका दिल हमदर्दी से लबरेज़ था। उनके मिजाज में नरमी और सादगी थी। रुकैया भाभी का सरापा एक देवी से कम ना था। तो उस तरह आप लोगों को लिख देना है आंसर। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नज़्म मुनाजिर कुदरत का खुलासा पेश कीजिए। ये जो मनाजिर कुदरत नाम का नज़्म यानी कि कविता है, इसका खुलासा पेश करना है, यानी कि खुलासा करना है। अब देखिए आप लोग के बुक में जितना भी नज़्म है ना, उन सभी नज़्म को आप लोगों को एक बार पढ़ लेना है। कौन से नज़्म में क्या बातें बताई गई हैं, कौन से नज़्म में किस बात का जिक्र किया गया है, ये हर एक नज़्म पर आप लोगों का कमांड कर लेना है, क्योंकि आप लोगों के एग्ज़ाम में आप लोगों के बुक में से कोई ना कोई एक नज़्म उठा लेगा और खुलासा करने के लिए पूछेगा। मतलब आप लोगों के बुक में से जितना भी नज़्म दिया गया है ना, उसमें से एक ना एक नज़्म तो पक्का है कि पूछेगा खुलासा करने के लिए। इसीलिए हर एक नज़्म पर आप लोगों को कमांड कर लेना है कि कौन से नज़्म में क्या बातें बताई गई हैं। ठीक है, जैसे कि देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछ भी दिया है कि मनाजिर कुदरत नाम का ये जो नज़्म है इसका खुलासा पेश करें। इसी तरह आप लोगों के एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछेगा, कोई भी एक नज़्म यानी कि कविता उठाकर खुलासा करने के लिए पूछ सकता है। इसीलिए सारे नज़्म पर आप लोग का कमांड रहना चाहिए, सारे कविता को आप लोगों को ध्यान से पढ़ लेना है, जो कि मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। इसका ज़रा हम लोग खुलासा देख लेते हैं। नज़्म मंजरी शायरी की एक अच्छी मिसाल है। देखिए मंजरी नहीं, नज़्म मनाजिर कुदरत शायरी की एक अच्छी मिसाल है। नज़्म का पस मंज़र यह है कि शायर ने एक बार देहरादून का सफ़र किया। देहरादून सूबा उत्तरांचल का सदर मुकाम है और पुराने ज़माने से ही खूबसूरत पहाड़ी इलाके में शुमार किया जाता है। अंदरून मुल्क और गैर ममालिक से सयाह आते रहते हैं और वहाँ की खूबसूरती कुदरती मनाज़र को देखकर लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। और चकबस्त ने देहरादून का सफ़र किया और सफ़र में जो कुछ देखा उसे शेर के कालिब में ढाल दिया है। देहरादून का एक देहरादून एक पहाड़ी मुकाम है। पहाड़ की बुलंदी और वहाँ की खामोशी देखने के काबिल है। अगर दिल तख्ते नशा तुख्ते नशा सॉरी अगर दिल तुख्ते शनास हो तो उस वीरानी और बुलंदी पर खुदा की कुदरत और उसके वजूद को महसूस किया जा सकता है। यहाँ के पहाड़ों की खामोशी अपनी ज़ुबान हाल से कह रही है कि अगर देखने वाली आँखें हैं और दिल एहसास है तो इस वीराने और खामोशी में भी कुदरत की हसीन नज़ारों को महसूस किया जा सकता है। जो चकबस्त हैं नज़्म मनाजिर कुदरत के शायर, वो एक बार देहरादून गए रहते हैं। देहरादून जो कि एक पहाड़ी इलाका है, तो वहाँ देहरादून जाकर जो सफ़र किए रहते हैं उसमें मतलब देहरादून के नज़ारे को, मंज़र को देखते हैं, प्रकृति का दृश्य देखते हैं और जो भी उन्हें अच्छा लगता है ना, वो नज़्म यानी कि कविता के अंदाज़ में लिख कर तैयार कर देते हैं, जिसका टाइटल क्या है, मनाजिर कुदरत, यानी कि कुदरत का मंज़र, प्रकृति का दृश्य। तो मनाजिर कुदरत नाम के इस कविता में कहाँ का मंज़र दिखाया गया है, कहाँ का दृश्य दिखाया गया है, तो देहरादून का, देहरादून के बारे में बताए हैं चकबस्ती यानी कि इस चैप्टर के राइटर, शायर आप बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए। अब अगला क्वेश्चन है कि नज़्म हम नौजवां हैं का खुलासा पेश कीजिए। अब देखिए यहाँ पर पूछ दिया है कि हम नौजवां हैं नाम का ये जो नज़्म है कविता, इसका खुलासा पेश कीजिए। इसी तरह आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि जितना भी आप लोगों के बुक में नज़्म दिया गया है ना, सब पर कमांड कर लीजिए, क्योंकि आप लोग के एग्जाम में एक ना एक नज़्म का तो पक्का है कि खुलासा करने के लिए पूछेगा ही पूछेगा, जिस तरह यहाँ पर पूछ दिया है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। परवेज़ शाहिदी की नज़्म हम नौजवां हैं तकनीक के लिहाज से एक जदीद नज़्म है। नज़्म में शायर ने मौजूदा ऐद के नौजवानों के जज्बात की तर्जुमानी की है। हम नौजवान हैं नाम का ये जो कविता है, इसमें शायर नौजवानों के जज्बात की तर्जुमानी की है कि नौजवान किस तरह मतलब सोचते हैं, उनके जज्बातों को उजागर किए हैं इस कविता में। जवानी के ज़माने में नौजवानों के दिलों में क्या क्या जज्बात उभरते हैं और वह मुआशरे से क्या चाहता है, उन्हीं कैफियत को शायर ने बड़े सलीक़े के साथ नज़्म में समोया है। जिस तरह बच्चे अपने पसंदीदा चीज़ों को पाने के लिए ज़िद करते हैं, ठीक उसी तरह जवानी के जोश व जज्बात में इंसान इस कदर बहकने लगता है कि हर पसंदीदा चीज़ को हर हाल में हासिल करने की कोशिश करता है। मज़कूरा नज़्म को परवेज़ शाहिदी ने कोलकाता में नौजवानों के एक अजलास में पढ़ा था, जिसमें नौजवानों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। इसी कसरत को देखकर शायर ने इस नज़्म में नौजवानों की जज्बात की भरपूर तर्जुमानी की है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। ये जो हम नौजवान नाम का नज़्म है, ये परवेज़ शाहिदी कोलकाता के नौजवान का एक जुलूस था, निकला था, उस जुलूस में जो है ना पढ़े थे इस नज़्म को, हम नौजवान हैं नाम के नज़्म को। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या सवाल पूछ रहा है कि नज़्म खड़ा डिनर का खुलासा पेश कीजिए। अब यहाँ पर खड़ा डिनर नाम के नज़्म यानी कि कविता का खुलासा करना है, इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि लफ्ज़ों को पकड़ने की कोशिश कीजिए कि किस तरह यहाँ पर जवाब में खुलासा किया गया है, लफ्ज़ों को किस तरह आप लोगों को सजा कर लिखना है। पढ़ते हैं ज़रा। खड़ा डिनर सैयद मोहम्मद जाफ़री की नज़्म है। इसी तरह आप लोगों को भी स्टार्टिंग करना है। जिस भी नज़्म का खुलासा करने के लिए आप लोग को एग्ज़ाम में पूछ दे, उस नज़्म का नाम लिखना है और उसके बाद से उसके राइटर का नाम लिखना है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि खड़ा डिनर सैयद मोहम्मद जाफ़री की नज़्म है, इस तरह आप लोग लिख सकते हैं, या फिर इस तरह से भी लिख सकते हैं कि खड़ा डिनर सैयद मोहम्मद जाफ़री की लिखी हुई नज़्म है। यह मज़ाहिया नज़्म है, यानी कि हंसी मजाक वाली नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने अपने मखसूस मज़ाहिया अंदाज़ में खाना खाने की उस जदीद वज़े को मज़ाह का निशाना बनाया है, जिसे अंग्रेज़ी में बफेट डिनर कहा जाता है या फिर बफेट सिस्टम कहा जाता है। खाना खाने का यह तरीक़ा मगरिबी तहज़ीब से हमारे यहाँ आया है और सच तो यह है कि हमारी मशरिक़ी तहज़ीब के मुना नामुनासिब है, लेकिन
असर हाजिर में जिस तरह मगरबी तहज़ीब व मुआशरत के असरात आम होते जा रहे हैं, उसकी लहर खाने के वजह और उस तरह के पर पड़ चुकी है। इस तरह आज, एक मिनट रुक जाए, हाँ, इस तरह आज बफेट डिनर या फिर बफेट सिस्टम का तरीका हमारे यहाँ भी आम हो गया है। शायर की निगाह में खाने का यह तरीका मुनासिब और बेहतर नहीं है, इसलिए शायर ने इस तरीके को तआम मजाक उड़ाया है। मतलब शायर ने इस नज़्म में इस तरीके तआम का मजाक उड़ाया है। पांच बंद की इस नज़्म में शायर ने बफेट डिनर में मनहमक शरकाए की मुख्तलिफ़ तस्वीर पेश की है जो मज़ाह से भरपूर है। हाँ, मसनवी ज़हर इश्क का खुलासा पेश कीजिए। मसनवी जो ज़हर इश्क का है, ज़हर इश्क, ये जो मसनवी है इसका आप लोगों को खुलासा बताना है। अब मसनवी में जितना भी मसनवी आप लोगों के बुक में दिया गया है, हर एक मसनवी को पढ़ लीजिए कि इस मसनवी में क्या क्या बताया गया है, क्योंकि मसनवी का भी खुलासा करने के लिए पूछ देता है, जैसे कि यहाँ पर पूछ दिया है। तो देखिए, मसनवी के इस इक़्तिबास में मसनवी निगार ने एक सौदागर की लड़की का जिक्र किया है। ये जो ज़हर इश्क नाम का मसनवी का इक़्तिबास आप लोग के बुक में दिया गया है टुकड़ा, तो उस इक़्तिबास में मसनवी निगार जो है ना सौदागर की लड़की का जिक्र किया है और उसकी दाखिली और ख़ारजी खूबियों का जिक्र किया है। मसनवी निगार सौदागर के पड़ोस में रहता था। मसनवी निगार यानी कि जो राइटर हैं, इस मसनवी को जो लिखे हैं, वो सौदागर के पड़ोस में ही रहता था, इसलिए वह उसकी दौलत व शोहरत से वाकिफ़ था। सौदागर आला ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। उसकी एक लड़की थी जो बड़ी खूबसूरत थी, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, जिसकी कोई मिसाल ना हो। और मसनवी निगार ने उसका सरापा बड़े खूबसूरत अंदाज़ में पेश किया है। लड़की में ज़ाहरी खूबियों के साथ उसमें किरदार की भी खूबियाँ थीं। उसे शेर गोई का भी शौक़ था, शेर गोई का भी शौक़ था, यानी कि वो जो सौदागर की लड़की थी बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और उसके साथ साथ उनमें ढेर सारी खूबियाँ थी। वो शेर गोई भी करती थी, यानी कि शेर व शायरी भी करती थी। आगे की कहानी यह है कि आसमान पर बादल छाया हुआ था, मौसम खुशगवार था। मसनवी निगार मौसम से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए अपनी छत पर गया। सौदागर की बेटी पर उसकी नज़र पड़ी जो अपनी सहेलियों के साथ छत पर तफरीह के गर्ज़ से आई हुई थी। सहेलियों के चले जाने के बाद वह छत पर अकेली रह गई। वाह वाह, आप समझ सकते हैं, अकेली बच गई तो क्या होगा भाई। आसमान पर बादल छाया हुआ है, मौसम एकदम खुशगवार है और खुशगवार मौसम का लुत्फ़ उठाने के लिए राइटर छत पर गए रहते हैं। छत पर जाकर देखते हैं तो सौदागर की जो लड़की बहुत ज़्यादा जो खूबसूरत रहती है, वो सौदागर की लड़की अपनी सहेलियों के साथ बैठी हुई है, बातें कर रही है और वो भी मौसम का लुत्फ़ ले रही है। कुछ देर के बाद सहेलियाँ चली गईं नीचे और छत पर वो सौदागर की लड़की अकेली बच गई। अब अकेली बच गई तो आप लोग जानते हैं ना आगे क्या होगा, दोनों की नज़रें मिली, यानी कि सौदागर की लड़की जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी उसकी नज़रें राइटर यानी कि मसनवी निगार की नज़रों से मिली और मसनवी निगार की नज़रें उस सौदागर की लड़ सौदागर की लड़की से मिली और दोनों की नज़रें दो चार हुई और हुआ ये कि दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे। यही होता है, एक दूसरे को दिल दे बैठे। अब ये नहीं कि एक दूसरे से बातें करें, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था, सिर्फ एक दूसरे को देखे जा रहे थे। सौदागर की लड़की और मसनवी मसनवी निगार दोनों जन आंखें मतलब नज़रें जो है ना दो चार हुई और उसके बाद देखे ही जा रहे थे, देखे ही जा रहे थे, ये नहीं कि कुछ बातें भी कर ले। और देखते ही देखते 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 रफ्ता रफ्ता शाम हो गई। यानी कि शाम हो जाने के बाद लड़की की कनीज़ छत पर आती है और लड़की से कहती है कि उसकी माँ ने उसे बुलाया है। गर्ज देखते देखते यह सरूर अंगेज़ माहौल ख़त्म हो गया। यही हुआ, वो एक दूसरे से बातें भी नहीं की है, सिर्फ नज़रें दो चार होने के बाद देखते ही देखते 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 शाम हो गई। और शाम हो जाने के बाद लड़की की जो कनीज़ है वो आकर कहती है कि आपकी माँ आपको बुला रही है, और इस तरह लड़की जो है ना नीचे चली जाती है और इस तरह ये जो माहौल है वो ख़त्म हो जाता है और बात भी नहीं कर पाते हैं एक दूसरे से। ख़त्म कहानी, ख़त्म कहानी नहीं, आगे भी मसनवी है जो कि अगर आप लोग पूरा मसनवी पढ़ेंगे तो समझ में आएगा, और ये मसनवी को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मसनवी जज्बा इश्क का खुलासा कीजिए। यहाँ पर ज़हर इश्क था, ज़हर इश्क का खुलासा पेश करना था, अब यहाँ पर जज्बा इश्क, मसनवी जज्बा इश्क का खुलासा पेश करना है। तो देखिए, जज्बा इश्क तवील मसनवी है, यानी कि बहुत ही लंबी मसनवी है, जिसमें रोज़मिया और बज़मिया दोनों तरह की तवील दास्तानें बयान हुई हैं। इसमें इश्क व मोहब्बत की दास्तान की खसूसी अहमियत दी गई है। पेश नज़र मसनवी में दिल्ली के एक रईस ख़ानदान के एक नौजवान के इश्क व मोहब्बत की कहानी है। इस दास्तान इश्क का एक अजीब पहलू यह है कि वह नौजवान अपनी बीवी पर ही आशिक रहता है। इस तरह जो है ना आगे की स्कैन नहीं हो पाया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। इसमें मैं आप लोगों को पूरी मसनवी क्या है मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। आगे का स्कैन नहीं हो पाया है बट कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मैं आप लोगों को अपने ज़ुबान से समझा देती हूँ कि इस जज्बा इश्क नाम के मसनवी में कहानी कुछ इस तरह से है कि एक रईस ख़ानदान का नौजवान रहता है, वो अपनी बीवी से ही इश्क करता है। उसका बीवी बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है, लाखों में एक आप बोल सकते हैं। और कहीं भी जाता है बाहर, घर से बाहर मतलब जा नहीं पाता। जैसे ही घर से बाहर कदम रखता है वो फिर से वापस अपनी बीवी के पास आ जाता और हमेशा अपनी बीवी का मुंह तकते रहता था वगैरह वगैरह। अपनी बीवी को गुड़िया की तरह बैठा कर रखता, हमेशा गुड़िया की तरह बैठा कर रखोगे कोई काम नहीं करवाए करवाया जाएगा उससे तो होगा यही ना कि उसकी तबीयत ख़राब होगी, ठीक है। तो हुआ यही कि वो नाजुक एकदम बन गई थी, गुड़िया की तरह हमेशा बैठा कर रखा रख, रखा रहता था अपनी बीवी को। और एक दिन जो है ना अचानक वो बेहोश हो गई, कुछ हो गया, उसकी तबीयत ख़राब हो गई और सभी लोग जो है ना आकर बताने लगे कि इसको ये बीमारी हो गई है, इसके यो ये बीमारी हो गई है, और इस तरह जो है ना उसकी मौत हो जाती है। तो इस तरह आप लोगों को नहीं करना है, काम हमेशा करते रहना चाहिए। और इस जज्बा इश्क नाम का पूरा मसनवी क्या है मैं आप लोगों को पढ़ाई भी हूँ, यहाँ पर बताऊँगी थोड़ा लंबा हो जाएगा, शॉर्टकट में मैं आप लोगों को बता दी। आई थिंक आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा और आप लोग चैप्टर भी पढ़े होंगे।
आगे बढ़ते हैं। नज़्म हम नौजवान हैं का मरकज़ी ख़्याल पेश कीजिए, यानी कि हम नौजवान हैं नाम की इस नज़्म की थीम क्या है, क्या बताया गया है इस चैप्टर में, इस कविता में बताना है। तो परवेज़ शाहदी की नज़्म हम नौजवान हैं का मरकज़ी ख़्याल नौजवानों की अंदरूनी कैफ़ियत की तर्जुमान है। इस नज़्म में शायर ने मौजूदा दौर के नौजवानों के जज्बात की भरपूर तर्जुमानी की है। नौजवानी के ज़माने में एक नौजवान के दिलों में क्या क्या जज्बात उभरते हैं, इस नज़्म में उन जज्बात को पेश किया गया है और शायर की यही ख़यालात नज़्म का मरकज़ी ख़याल है। तो आप लोगों को पता चल गया कि इस, इस नज़्म, इस कविता का थीम क्या है, नौजवानों के जज्बातों को ज़ाहिर करना, पेश करना। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिजली का खंबा का खुलासा पेश कीजिए। बिजली का खंबा नाम का ये जो कविता है, नज़्म, इसका खुलासा करना है अब आप लोगों को। तो देखिए जवाब में ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है कि निदा फाजली की नज़्म बिजली का खंबा आज़ाद नज़्म है। ध्यान रहे, बिजली का खंबा क्या है, ये एक आज़ाद नज़्म, ना कि पाबंद। नज़्म में साइंसी ईजादात पर रोशनी डाली गई है और इस हकीकत से पर्दा उठाया गया है कि साइंसी ईजादात व तरक्कियों के नतीजे में मुआशरे में जो खराबी आई हैं उनमें अखलाक की गिरावट भी है और इन खराबियों, इन खामियों, खराबियों नहीं, इन खामियों के ताल्लुक से शायर ने बदअखलाकी और अफरा तफरी की तरह इशारों में मुतवज्जह किया है। यह एक अखलाकी नज़्म है। और आगे लिखा हुआ है कि दूसरी नज़्म नज़्म बहुत आसान थी पहले है, यह भी आज़ाद नज़्म है। इस नज़्म में निदा फाजली ने आज़ाद नज़्म की फ़नी उरूज़ को बयान किया है। इशारती ज़ुबान का इस्तेमाल करके शायर ने यह कहा है कि इब्तिदा यानी कि शुरुआत में नज़्म कहना निस्बतन आसान था। और आगे भी लंबा चौड़ा लिखा गया है, अदब अप, अदब अपने अहद का आईनादार होता है और शायरी भी इस आफाकी उसूल से अलग नहीं। इसीलिए बदलते हुए सियासी हालात और मजहबी शिद्दत पसंदी ने नज़्म के आहंग को भी धीरे धीरे या रफ्ता रफ्ता बदल दिया है। ये लंबा चौड़ा आप लोग चाहे तो लिख सकते हैं या फिर आप लोग शॉर्टकट करके इसको छोटा भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। सवाल है कि सैयद मोहम्मद जाफ़री की मज़ाहिया शायरी पर दस जुमले लिखिए। अब यहाँ पर सैयद मोहम्मद जाफ़री की मज़ाहिया शायरी, ये जो हंसी मजाक वाली शायरी लिखते हैं, कैसा होता है, किस तरह से ये शायरी लिखते हैं, इनकी शायरी की क्या खसूसियत है, ये आप लोगों को बताना है दस जुमले में, यानी कि दस सेंटेंस में। इसका भी जवाब देख लेते हैं कि उर्दू की मज़ाहिया शायरी की रिवायत को फ़रोग़ देने में सैयद मोहम्मद जाफ़री का भी नाम अहम है। इन्होंने अपने मज़ाहिया शायरी में खड़ा डिनर यानी बफेट डिनर को तंज का निशाना बनाया है। और आगे देखिए, इन्होंने खाने के इस तरीके को घोड़दौड़ कहा है। ये जो बफेट डिनर है ना, इस खाने के तरीके को घोड़ दौड़ कहा है, क्योंकि घोड़े की तरह इंसान दौड़ता है, कभी इस खाने में से लो, दौड़ दौड़ कर उस खाने में से लो, और दौड़ दौड़ कर ले लेकर खड़े होकर ऊँट की तरह खाओ। तो इस बफेट डिनर को क्या कहे हैं सैयद मोहम्मद जाफ़री, घोड़ दौड़ कहे हैं। शायरी की मुनासबत से यह उन्वान बड़ा जचा और तला हुआ है। मज़ाहिया शायरी में उनका यह मजमुआ एक अहम इजाफ़ा है। जाफ़री की ज़ुबान में पुख्तगी भी है और मज़ाक की चाशनी भी है। इनकी ज़ुबान में पुख्तगी भी है और मज़ाह की चाशनी भी, यानी कि पढ़कर हंसी भी आती है। और उनकी शायरी उरूज़ व वज़न और कवाफ़ी और अल्फाज व तराकीब के मयार पर पूरे उतरते हैं। लिहाजा हम यह कह सकते हैं कि सैयद मोहम्मद जाफ़री एक आला और बुलंद पाया मज़ाहिया शायर हैं। और यही इतना ही आप लोग आंसर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, ये शेर की तशरीह करने वाला है। अगर आप लोग एग्ज़ाम में पूछ दें कि इस शेर की तशरीह करें, आप लोग के एग्ज़ाम में पाँच ठो शेर देता है या फिर चार ठो, और बोलता है कि किसी दो शेर की तशरीह करें, किसी भी दो शेर की तशरीह करना है, या फिर आप लोग पढ़ लीजिएगा, जितना भी शेर की तशरीह करने के लिए बोले आप लोग को आराम से करना है। कैसे करना है, यहाँ पर लफ्ज़ों को पकड़ने की कोशिश करें। जैसे कि ये एक शेर दिया गया है, कहानी दौर जुनू की कहें तो किससे नईम, जहाँ में हमसा कोई गम शुआर हो तो कहें। ये शेर है। अब इसकी तशरीह कैसे करना है यहाँ पर लिखा हुआ है। तशरीह पेश नज़र शेर मक्ता है। देखिए कितने अच्छे तरीके से लिखा गया है। पेश नज़र शेर जो है ये मक्ता है। शायर कहता है कि दीवानापन की कहानी किससे कहें, अलबत्ता इस दुनिया में अगर कोई हमारे जैसा ही गम का मारा और गम का समझने वाला हो तो कह सकते हैं। यानी कि कहानी दौर जुनू की, हम अपने जुनू की, अपने दिल की कहानी, अपनी वफ़ा की कहानी किससे कहे नहीं, इस जहाँ में, इस दुनिया में हमसा कोई गमशार हो तो कहे, यानी कि हमारे जैसा कोई गम का मारा हो तो कहें, हमारे जैसा कोई गम को समझने वाला हो तब मैं ना उससे कहूँ, लेकिन इस दुनिया में कोई ऐसा नहीं है कि मैं अपनी गम की कहानी, अपने दौर जुनू की कहानी उसको सुना सकूँ। तो ये इसी तरह आप लोगों को तशरीह करना है। यहाँ पर बहुत ही कम लफ्ज़ों का यूज़ करके तशरीह किया गया है, लेकिन आप लोग थोड़ा लंबा लिखिएगा, इतना ही शॉर्टकट आप लोग को नहीं लिखना है, थोड़ा सा और लंबा कर देंगे तो बेहतर रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अगला शेर है कि गए मौसम में जो खिलते थे गुलाबों की तरह, दिल पर उतरेंगे वही ख्वाब अजाबों की तरह। इसका तशरीह करना है। तो देखिए तशरीह लिखा हुआ है। इस वक्त मेरे सामने जो शेर तशरीह तलब है वह परवीन शाकिर की गज़ल का मतला है। कितने अच्छे तरीके से लिखा गया है। इस वक्त मेरे सामने जो शेर तशरीह तलब है वह परवीन शाकिर की गज़ल का मतला है। इस शेर में वह कहती हैं कि जब किसी इंसान का दिल मसलन गुलाब महबूब के दीदार से खिला रहता था, लेकिन जब दोनों के दरमियान दूरी की राहें कायम हो जाती हैं तो वही चीज़ें ख्वाब की शक्ल में अजाब व तकलीफ़ बनकर उतरने लगती हैं। ये थोड़ा शॉर्ट करके लिखा गया है, लेकिन आप लोग इससे थोड़ा लंबा लिखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट कर दिया है, लेकिन इसका मैं तशरीह अपनी ज़ुबान से कर दे रही हूँ। गए मौसम में जो खिलते थे गुलाबों की तरह, दिल पर उतरेंगे वही ख्वाब अजाबों की तरह। इस शेर के ज़रिए परवीन शाकिर यही बताना चाहती हैं कि जो हमारे महबूब होते हैं या फिर हमारे जो अपने करीबी रिश्तेदार होते हैं, उनका दीदार होते रहता है ना, तो हम लोग गुलाबों की तरह खिले रहते हैं, लेकिन जैसे ही हमारे महबूब और हमारे बीच की दूरियां बढ़ जाती है, हमारे अपने लोग, हमारे अपने करीबी रिश्तेदार छोड़कर चले जाते हैं, तो उनके साथ बिताया गया हर एक पल हमें याद आता है, उनके साथ बिताया गया हर एक लम्हा ख्वाबों में अजाब की तरह बनकर आता है और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होता है। तो वही ये लंबा चौड़ा आप लोगों को लिख देना है, इतना शॉर्ट नहीं लिखना है, थोड़ा सा आप लोग लंबा कर दें। अगला शेर है कि राख की ढेर पे अब रात बसर करनी है, जल चुके हैं मेरे खेमे मेरे ख्वाबों की तरह। इसका तशरीह भी लिखा हुआ है कि पेश नज़र शेर में परवीन शाकिर कहती हैं कि ख्वाब टूटकर चूर चूर हो चुके हैं, अब मुझे रात राख रात जो है ना रात के ढेर पर बसर करनी है, अब मुझे रात राख के ढेर पर बसर करनी है, चूँकि मेरा आशियाना भी जलकर राख का ढेर बन चुका है। ये शेर में राख के ढेर पे अब रात बसर करनी है, जल चुके हैं मेरे मेरे खेमे मेरे ख्वाबों की तरह। इसमें परवीन शाकिर यही कहना चाहती हैं कि मेरे जो ख्वाब हैं वो टूट कर चूर चूर हो चुके हैं, ठीक है, मेरा जो खेमा है, मेरा जो आशियाना है वो जल कर राख हो चुका है, सभी मेरे अपने छोड़कर चले गए हैं, अब मुझे रात जो है ना इस राख के ढेर के साथ बसर करनी है। तो ये बहुत शॉर्ट करके लिखा गया, आप लोग थोड़ा लंबा लिखेंगे, ध्यान रहे। नेक्स्ट है कि साते दीद के आरिज़ है गुलाबी अब तक, अव्वली लम्हों के गुलनार हिजाबों की तरह। इसका तशरीह कीजिए। इसका भी तशरीह लिखा हुआ है। पेश नज़र शेर में परवीन शाकिर कहती हैं कि दीदार के लम्हे अब तक गुल अब तक गालों से अया हैं, जो पहले पहल महबूब को देखकर गुलाब की तरह खिल जाता था। अब आगे बढ़ते हैं अगले शेर की तरफ। देखिए हर एक शेर की मैं तशरीह की हूँ जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी, तो अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो हर एक शेर की तशरीह आप लोग खुद से भी कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट शेर है, यानी कि अगला शेर कि गैर मुमकिन है तेरे घर के गुलाबों का शुमार मेरे रस्ते हुए ज़ख्मों के हिसाबों की तरह। इसका तो स्कैन तो हुआ ही नहीं है, ओ गॉड, इसका स्कैन नहीं हो पाया, बट कोई दिक्कत नहीं है, मैं अपनी ज़ुबान से ही तशरीह कर देती हूँ। गैर मुमकिन है तेरे घर के गुलाबों का शुमार मेरे रस्ते हुए ज़ख्मों के हिसाबों की तरह। इस शेर में यही कहा गया है कि तेरे तुझे तेरी ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा खुशियाँ मिली कि तेरी खुशियों का कोई हिसाब नहीं है, और मेरे ज़िंदगी में मेरे रास्ते में इतने ज़्यादा ज़ख्म है, मेरे ज़िंदगी में इतना ज़्यादा दर्द और ज़ख्म मिला, इतना ज़्यादा गम मिला कि मेरे ज़ख्मों का कोई हिसाब नहीं। तो यही आप लोगों को लिख देना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला शेर है। देखिए हर एक शेर की मैं तशरीह की हूँ, आप लोग ज़रूर देखिएगा। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, class 10 Urdu सेशन 2022-23 के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, आप लोग ज़रूर देखिए। हर एक शेर की तशरीह मैं बहुत ही अच्छे तरीके से की हूँ, अगर आप लोग देखें हैं ना तो आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में भी आ रहा होगा और आप लोग खुद से ही तशरीह कर भी पाएंगे। अब देखिए अगला शेर है कि काम इस शिकवे तन्हाई से क्या चलता है, तू अकेला है कि दुनिया से जुदा चलता है। इसका भी तशरीह आप लोग को पता होगा, ये हर एक चीज़ में आप लोग को हर एक शेर का तशरीह की हूँ। तो देखिए इसका तशरीह लिखा हुआ है कि इस वक्त जो शेर मेरे सामने तशरीह तलब है वह उर्दू के मारूफ शायर इरफान सिद्दीकी के गज़ल से माखूज़ है। इस शेर में शायर कहता है कि तन्हाई का शिकवा और गिला करने से कोई काम नहीं बनने वाला। यह तसव्वुर गलत है कि इंसान अकेला है, बल्कि यह दुनिया भरी पूरी है और इस दुनिया से जुदा होकर नहीं जिया जा सकता। तो तो फाइनली यहाँ पर आप लोगों को समझ में तो आ ही गया होगा इस शेर के माध्यम से, इस शेर के ज़रिए इरफान सिद्दीकी जो शायर है वो यही कहना चाहते हैं कि जो लोग अपनी तन्हाई का, अकेलापन का शिकवा गिला करते रहते हैं कि मेरा तो कोई है ही नहीं, कौन मेरा अपना है, ये काम मैं कैसे करूँ, क्या करूँ, मतलब अपनी तन्हाई का, अकेलापन का शिकवा गिला करते रहते हैं, उन्हीं को ये बात बोले हैं कि शिकवा गिला से काम चलने वाला नहीं है, कोई काम नहीं बनने वाला, क्योंकि आपके जैसे दुनिया में हज़ारों लोग हैं, लाखों लोग हैं जिनका कोई नहीं है, वो भी तन्हा है, लेकिन फिर भी तो वो अपना काम कर रहे हैं ना, उनका काम चल रहा है ना। तो आप अपने तन्हाई का शिकवा गिला ना करें, जबकि पूरी दुनिया भरी पड़ी है। आप अपना काम पर ध्यान दें, शिकवा गिला छोड़कर आप अपना काम करें, दुनिया से जुदा होकर ना चले, दुनिया के साथ चले और आप अपने काम पर ध्यान दें, आप तरक्की ज़रूर करेंगे। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला शेर है, रंग आसान है पहचान लिए जाते हैं, देखने से कहीं खुशबू का पता चलता है। ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा है, इसका तशरीह आप लोग इसका मतलब समझ गए होंगे। देखिए तशरीह भी एक बार पढ़ लेते हैं हम लोग। पेश नज़र शेर का मतलब यह है कि रंग जैसे सुर्ख, जर्द और सब्ज़ वगैरह को हम आसानी से पहचान लेते हैं। यह रंग ही शनाख्त है, लेकिन खुशबू का कोई रंग नहीं होता। इसे ज़ाहिरी सूरत में ना देख सकते हैं और ना पहचान सकते हैं, बल्कि इसे रूह महसूस कर सकती है और दिल की आँखों से ही देखा जा सकता है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि रंग आसान है, इंसान पहचान सकता है कि कौन सा रंग है, लाल है कि सफ़ेद है कि पीला है कि हरा है, कौन सा रंग है, लेकिन खुशबू को देखकर हम लोग नहीं पहचान सकते हैं, उसको हम लोग सूंघेंगे, मतलब ये जो है ना रूह ही महसूस कर सकती है कि खुशबू किस चीज़ की है। तो ये बताया गया है। आगे बढ़ते हैं। लहर उठे कोई दिल में तो किनारे लग जाए, लहर उठे कोई दिल में तो किनारे लग जाए, यह समंदर है यहाँ हुक्म हवा चलता है। पेश नज़र शेर में शायर कहता है कि आदमी दिल के हाथों मजबूर है, दिल ही के बदौलत आदमी गिरफ्तार बला होता है और इसी के बदौलत निजात भी हासिल करता है। शायर ने दिल को समुंदर से तशबीह दी है और समुंदर में हुक्म हवा चलता है। आई थिंक आप लोग को समझ में आ गया होगा। ज़्यादा मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगी क्योंकि मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ और अगर इस बहुत ज़्यादा विस्तार से समझाऊँगी तो फिर वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा बन जाएगा। तो ज़्यादा विस्तार से ना समझते हुए, क्वेश्चन पर ध्यान देते हुए और लफ्ज़ों को पकड़ते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला शेर है कि पाँव में खाक के जंजीर पड़ी है कब से, पाँव में खाक की जंजीर पड़ी है कब से, हम कहाँ चलते हैं नक्शे कफ़े पा चलता है। इसका आप लोगों को तशरीह करना है। लिखा हुआ है तशरीह ऑलरेडी। पेश नज़र शेर में शायर कहता है कि हर आदमी को अपने वतन से मोहब्बत होती है, शायर को भी अपने वतन से मोहब्बत है और उसके वतन में खाक के वतन की जंजीर चढ़ी हुई है, ठीक है। और मैं कहाँ चलता हूँ, मैं कहाँ चलता हूँ, नक्शे कफ़े पा चलता है। तो इस तरह जो है ना आप लोगों को शेर की तशरीह करना है। आगे का स्कैन नहीं हो पाया, ये थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, बट कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। सिन्फ़ मरसिया से अपनी तफसीली वाकिफ़ियत का इजहार कीजिए। उर्दू के शेरी असनाफ में मरसिया मशहूर सिन्फ़ है। यहाँ पर मरसिया के बारे में तफसील से विस्तार से आप लोगों को लिखना है। तो मरसिया अरबी लफ्ज़ है और अरबी लफ्ज़ रिसा से बना है, जिसके मानी रोने मातम करने के हैं। इसमें मरने वाले के औसाफ बयान किए जाते हैं और उसकी मौत पर रंज व गम का इजहार किया जाता है। शायरी की इस्तिलाह में मरसिया इसे ही कहते हैं। तो मरसिया यहाँ पर बताया गया है कि मरसिया किसे कहते हैं। मरसिया जो है ना अरबी लफ्ज़ है और अरबी लफ्ज़ रिसा से बना है, जिसका मानी होता है रोने और मातम करने के। तो मरने वाले के औसाफ बयान किए जाते हैं, उनकी मौत पर रंज व गम का इजहार करते हुए नज़्म के तौर पर लिख दिया जाता है शायरी के अंदाज़ में, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, मरसिया कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे भी लिखा हुआ है क्योंकि ये पाँच नंबर वाला है तो थोड़ा लंबा लिखना होगा। उर्दू शायरों में यह सिन्फ़ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और शहीद शहीदान करबला यानी कि करबला में शहीद होने वाले की शहादत के वाक़ात बयान करने और रंज व गम के इजहार के लिए मखसूस होकर रह गई है। इनके अलावा बाकी लोगों की मौत पर रंज व गम का इजहार नज़्म की सूरत में किया जाता है तो उसे शख्सी मरसिया का नाम दिया जाता है। मरने वालों की खूबी, मरने वालों मरने वालों नहीं, मरने वाले की खूबियों और औसाफ का जिक्र करके इस पर अफसोस का इजहार करना मरसिया का बुनियादी वस्फ़ है। आगे बढ़ते हैं, मरसिया के अज्ज़ाए तरकीबी दर्ज ज़ैल है, यानी कि देखिए ये भी क्वेश्चन पूछ देता है कि मरसिया की अज्ज़ाए तरकीबी क्या है अलग से। तो आप लोगों को मज़े मरसिया के अज्ज़ाए तरकीबी यानी कि मरसिया में क्या क्या होना चाहिए ये लिख देना है। पहला है चेहरा, दूसरा है रुखसत, आमद, सरापा, रजज़, जंग, शहादत और बीन। तो इस तरह आप लोगों को लिखना है। आगे बढ़ते हैं, मसनवी जो है गुलजार नसीम, गुलजार नसीम का खुलासा आप, आप लोगों को पेश करना है। तो यहाँ से स्टार्ट है आंसर। मसनवी गुलजार नसीम के इस इक़्तिबास में बकावली के आने और उसके वज़ीर बनने की तस्वीर कशी की गई है। बादशाह ज़ैनुल मुलूक के दरबार में पहुंचकर अपनी गैर मामूली और सहरुल अंगेज़ शख्सियत की वजह से वज़ीर बन जाती है और फिर अपने महबूब की तलाश करती रहती है। बकावली की परेशानी का भी जिक्र किया गया है। वह अपने महबूब को जंग जंगल और बयाबान में तलाश करती हुई ज़ैनुल मुलूक के दरबार में पहुँचती है। तो यहाँ का मंज़र ही कुछ और देखती है। हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ थीं, चमन शगुफ़ों से खिला हुआ था। बताया गया कि वह जिसे तलाश कर रही है वह इसी जगह मौजूद है। बकावली परीज़ाद थी, यानी कि वो एक परी थी और आदमी ज़ात बनकर सुल्तान की आती हुई सवारी के सामने खड़ी हो गई। यहाँ उसे मुकालमे को भी पेश किया गया है जो सुल्तान और बकावली के दरमियान होता है। वह अपने को इब्न फ़िरोज़ बताती है। बादशाह उसकी सहरुल अंगेज़ शख्सियत से मुतासर होता है और उसे अपने दरबार में वज़ीर मुकर्रर कर लेता है। इक़्तिबास के आखिरी हिस्से में मुकालमे का जो कमाल दिखाया गया है वह इस हिस्से की जान है। तो इस तरह होता है आप लोगों का जवाब कंप्लीट। इतना लंबा चौड़ा आप लोग लिखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या होंगे। ग्लोबल वार्मिंग अगर बढ़ता है तो ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने की वजह से चिंताजनक प्रभाव क्या है, क्या नुकसान होगा हम लोगों को, उसका प्रभाव क्या होगा, ये आप लोगों को बताना है। तो जवाब में तो लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए, ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात इंतहाई तौर पर ख़तरनाक हो सकते हैं। जी बिल्कुल, अगर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ता है तो ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। यानी कि ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने के नतीजे में ज़मीन का दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ेगा। जब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा तो ज़मीन यानी कि पृथ्वी का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर बढ़ेगा, एकदम तेज़ी से बढ़ेगा और पहाड़ों पर जमे बर्फ़ के बड़े बड़े टुकड़े तेज़ी से पिघलेंगे, जिसके नतीजे में सतह समुद्र में तेज़ी से इजाफा हो जाएगा। इस इस सिलसिले में माहिरीन माहौलियत की राय यह है कि सतह समुद्र के इजाफा के नतीजे में कई जजीरों के समुद्र में डूब जाने का खतरा है। मसलन पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश का कुछ इलाका हमारे मुल्क के बाद साहिली इलाके और मालदीव जजीरों के डूब जाने का भी खतरा है। ये तो अब विजुअली बात है, होगा। अगर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा तो पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ेगा, जिसकी वजह से जो है ना पहाड़ों पर बड़े बड़े बर्फ़ के तोंदे हैं वो पिघलेंगे और पिघलने की वजह से समुद्र का जो स्तर है वो बढ़ेगा और जितने भी समुद्र के किनारे मुल्क आबाद है, जैसे कि और यहाँ तक कि द्वीप भी हैं जो मालदीव वगैरह, जो समुद्र के किनारे आबाद है या फिर जब समुद्र के बीचों बीच में स्थित है, उनके डूबने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और आगे देखिए लिखा हुआ है कि इस अर्जी तमाज़त के सिलसिले में ज़मीन की आब हवा में बहुत तेज़ी से तब्दीली आ रही है। ये तमाज़त अर्जी यानी कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने की वजह से ज़मीन की आब हवा में बहुत तेज़ी से तब्दीली आ रही है, मौसम बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है, क्लाइमेट, मसलन वक्त पर बारिश ना होने, बेमौसम बारिश का होना, बाज़ सर्द ममालिक में भी पौधे कम होते जा रहे हैं। इसके बरक्स तरह तरह के खतरनाक जरासीम और वा-, और वायरस जो है ना तेज़ी से पैदा हो रहा है। जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल तो देख ही लिए कोरोना वायरस, जो कि एक वायरस है जिसकी वजह से कोविड नाइन्टीन बीमारी हो रहा है। तो ये ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने से ही खतरनाक खतरनाक जर्म्स और वायरस पैदा होते हैं और जो मुल्क जो महलक किस्म की बीमारी को जन्म देते हैं। कहीं खुश्कसाली की कसरत है तो कहीं बेवक्त तूफ़ान और सैलाब आ रहे हैं। यही वजह है कि आज ग्लोबल वार्मिंग आलमी पैमाने पर एक संगीन मसला बन चुका है, एक सीरियस मसला बन गया है। आगे बढ़ते हैं, ये हो गया आप लोगों का आंसर। अगर क्वेश्चन पूछता है तो इतना लंबा चौड़ा आप लोग आंसर दे सकते हैं और चाहे तो इसको शॉर्टकट करके छोटा भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि इस्म की तारीफ़ कीजिए और इसके अक़साम बयान कीजिए। लीजिए, उर्दू ग्रामर से क्वेश्चन पूछ दिया है कि इस्म किसे कहते हैं, आप लोगों को इस्म की तारीफ़ कर देना है और इस्म के अक़साम यानी कि टाइप्स बता देना है कि इस्म की कितनी किस्में हैं। तो जवाब तो आप लोग जानते हैं, एकदम हलवा क्वेश्चन पूछा है, ये मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। इस मतलब उर्दू ग्रामर का लगभग टॉपिक मैं आप लोग को कंप्लीट करा चुकी हूँ।
ज़रा इसका भी जवाब देख लेते हैं, देखते हैं जवाब में क्या लिखा है। सबसे पहले तो इस्म की तारीफ़ किया गया है। किसी भी आदमी, जगह या चीज़ के नाम को हम इस्म कहते हैं, जैसे महमूद, मुजफ्फरपुर और किताब वगैरह। तो जैसा कि मैं आप लोग को बताई भी हूँ कि इस्म इस दुनिया का कोई भी चीज़, चाहे वो मतलब जानवर का नाम हो या फिर जगह का नाम या फिर किसी इंसान का नाम, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं ना उसका कुछ ना कुछ नाम होगा, उसी नाम को कहते हैं हम लोग इस्म। सिंपल, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उसका कुछ ना कुछ तो नाम होगा, उसी नाम को क्या कहते हैं, इस्म। महमूद एक नाम है, इसको कहेंगे इस्म यानी कि नाउन, संज्ञा। मुजफ्फरपुर एक नाम है, इसको कहेंगे इस्म यानी कि नाउन, संज्ञा। किताब ये भी एक नाम है, तो इसको भी आप लोग क्या कहेंगे, इस्म कहेंगे। अब देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि मानी के एतबार से इस्म की दो किस्में हैं, यानी कि मानी के लिहाज से इस्म की कितनी टाइप्स, तो दो टाइप्स। पहला है इस्म मारफा और दूसरा है इस्म नकरा। आगे भी देख लेते हैं, इस्म मारफा और इस्म नकरा की भी तारीफ़ यहाँ पर कर दिया गया है। इस्म मारफा किसी भी ख़ास आदमी, जगह या चीज़ों के नाम को इस्म मारफा कहते हैं। ये मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ। इस्म मारफा यानी कि प्रॉपर नाउन, व्यक्तिवाचक संज्ञा, किसी भी ख़ास आदमी, जगह या चीज़ के नाम को या फिर किसी भी ख़ास चीज़ के नाम को हम लोग क्या कहेंगे, इस्म मारफा यानी कि प्रॉपर नाउन। जैसे कि दिल्ली, दिल्ली क्या है, एक शहर है। तो नॉर्मली अगर मैं शहर बोलूँ तो शहर में तो पूरी शहर आ जाएगी, पूरी शहर की जाति आ जाएगी, मैं किसी भी शहर के बारे में बात कर सकती हूँ। लेकिन यहाँ पर किसी खास शहर का नाम लिया गया है, वो है दिल्ली। तो दिल्ली खास शहर का नाम है, तो दिल्ली क्या हो जाएगा, इस्म मारफा यानी कि प्रॉपर नाउन। हिमालय, हिमालय एक पर्वत है, तो पर्वत में तो सभी पर्वत आ जाएंगे, लेकिन यहाँ पर स्पेशली एक हिमालय पर्वत की बात की गई। पर्वत में भी कौन सी पर्वत का नाम लिया गया है, तो हिमालय पर्वत। तो हिमालय पर्वत क्या हो गया, इस्म मारफा हो गया। कुरान, इन मिसालों में दिल्ली एक ख़ास शहर का नाम है, हिमालय एक ख़ास पहाड़ का नाम है, जबकि कुरान एक ख़ास मजहबी किताब का नाम है। तो किसी भी ख़ास चीज़ के नाम को हम लोग क्या कहेंगे, इस्म मारफा यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा। और इस्म मारफा के सात किस्में हैं। इस्म मारफा की कितनी टाइप्स, तो सात टाइप। एक है अलम, ज़मीर, इसमें इशारा, इसमें मौसूल, माहूद और मुज़ाफ़ और मनादी। तो ये है इस्म मारफा की सात किस्में। और इस्म नकरा किसे कहते हैं ये भी देख लीजिए। उस इस्म को कहते हैं जिससे आम आदमी या चीज़ का नाम मालूम हो और अपनी नौईत के तमाम अक़साम पर सादिक आए, जैसे इंसान, शहर और नदी। मतलब इस्म नकरा जिसको इंग्लिश में कहा जाता है कॉमन नाउन और हिंदी में कहा जाता है जातिवाचक संज्ञा। किसी भी नॉर्मल साधारण नाम को हम लोग कहते हैं इस्म नकरा। जैसे कि शहर, शहर क्या हो जाएगा आप लोगों का, शहर हो जाएगा इस्म नकरा, क्योंकि शहर में, शहर से क्या पता चल रहा है कि शहर में सभी शहर आ सकते हैं, शहर की पूरी जाति आ सकती है, मैं किसी स्पेशल शहर का नाम नहीं ले रही हूँ। तो शहर जो है ये हो जाएगा इस्म नकरा। लेकिन अगर मैं बात करूँ
एक ख़ास शहर का नाम ले लूँ दिल्ली, तो दिल्ली क्या हो जाएगा आप लोगों का इस्म मारफा हो जाएगा। उसी तरह नदी है, नदी से पूरी मतलब नदी की जाति का पता चल रहा है, नदी में कोई भी नदी हो सकती है, तो नदी क्या हो गया एक साधारण नाम है जिसमें सभी नदी आ सकती है, तो नदी हो गया इस्म नकरा। लेकिन नदी में अगर मैं बात करूँ गंगा नदी की, तो गंगा नदी जो है ना वो हो जाएगा इस्म मारफा। तो ये अंतर है इस्म मारफा और इस्म नकरा में। आई थिंक आप लोग को समझ में आया होगा। और ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को ग्रामर पढ़ा चुकी हूँ, अगर नहीं पढ़े तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है Urdu grammar for all exam के नाम से प्लेलिस्ट से भी ज़रूर पढ़िएगा, सारा टॉपिक मैं उर्दू ग्रामर का कंप्लीट करा चुकी हूँ।
तो ये था टेंथ क्लास के उर्दू का पाँच नंबर वाला most important subjective question. I think आप लोगों को हर क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा और लगभग क्वेश्चन पर आप लोगों का कमांड भी हो गया होगा, क्योंकि सारा क्वेश्चन तो बुक से ही उठाया गया है, चैप्टर से ही ना लिया गया है और ऑल चैप्टर को मैं आप लोग को वन बाई वन करके पढ़ा भी चुकी हूँ। तो अगर आप लोग चैप्टर पढ़े तो सारा क्वेश्चन आप लोग के लिए हलवा के समान होगा, ठीक है, लगभग क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होगा। तो कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो लाइक कर दे, फटाफट शेयर कर दे और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।